हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर हमारी सीए इंटरमीडिएट की ऑडिटिंग एंड एथिक्स की इस बैच में। CA Inter एडवांस अकाउंटिंग में हम कई सारे स्टूडेंट से मिलते हैं। ये हमारे audit का सेशन एक्चुअल में देखा जाए तो this is the session number one. इससे पहले एक लेक्चर हमने लिया which is more of an introductory lecture. वो इंट्रोडक्शन लेक्चर में आपको एज सच बताया गया कि ए आपके audit के सिलेबस में क्या-क्या चैप्टर्स हैं, बी क्या क्या किताबें आपको मिलेगी, सी बैच की क्या ड्यूरेशन रहेगी, टेस्ट कब किए जाएंगे, क्या आपको टेक्स्ट सपोर्ट मिलेगा एंड ऑल दैट स्टफ। इस लेक्चर में अब एक्चुअल में अपन audit शुरू कर रहे हैं दोस्तों, सबसे पहले चैप्टर। और सबसे पहला चैप्टर हमारा क्या है तो ये देखने को हमें मिलेगा कहां पर, आपकी ब्रह्मास्त्र में। एक बार दोबारा क्विकली मैं रिपीट कर देता हूं जो जो चीजें हमने लेक्चर वन में डिस्कस करी थी बहुत ही ब्रीफली, और फिर अपन शुरुआत करते हैं हमारे पहले डिस्कशन की, वेरी इंट्रोडक्टरी थिंग्स। सबसे पहले इंट्रोडक्शन टू audit में मैंने एक audit की डेफिनेशन दी थी और उसको as per the study material नहीं, कंसेप्चुअली समझाया था कि audit होता है। वो लेक्चर यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, इन केस अगर आपने वो मिस किया है तो आप उसको वहां से देख सकते हो। और उसमें हमने एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग ली थी कि एग्जैक्टली audit होता क्या है, उसका स्कोप क्या होता है। वो सिर्फ एक बेस बिल्डिंग लेक्चर था। अल्टीमेटली डिस्कशन अपना आज से शुरू होगा, वो आप बाद में भी देखेंगे तो भी इस डिस्कशन से कोई, इनफैक्ट हमारे आज के इस सेशन से उसका कोई इंटरकनेक्शन बहुत स्ट्रांगली नहीं होगा, बट स्ट्रांगली रिकमेंड आपको देखना चाहिए। फिर हमने देखा था कि newscheme में हमारे सिलेबस में क्या-क्या टॉपिक्स है, एक बार दोबारा आपको बता देता हूँ। Chapters which are there in your new course. एक कंपैरिजन ऑफ ओल्ड और न्यू का मैंने वीडियो यूट्यूब पर शेयर किया है कुछ उन्नीस मिनट का, जिसमें बहुत अच्छे से मैंने ये समझाया है कि ओल्ड कोर्स के क्या-क्या टॉपिक थे, उनमें से न्यू कोर्स में कहाँ-कहाँ चीज़ें सेम है, बदल गई है, और जो शिफ्ट हो रहे हैं और ओल्ड में पढ़ चुके हैं उन्हें कैसे शिफ्ट होना है। बट अगर आपने ओल्ड में पढ़ा ही नहीं है तो आपको कुछ दिक्कत करने की ज़रूरत ही नहीं है। इनफैक्ट आप पूरी ये जो बैच लेंगे पूरी हंड्रेड परसेंट न्यू कोर्स के अनुसार as per the ICAI new study material होगी। यानी हमारा डिस्कशन ये ऑडिटिंग एंड एथिक्स के ग्यारह चैप्टर्स पर होगा और आज हम चैप्टर वन शुरू करेंगे, nature, objective and scope of audit. इन सभी चैप्टर के अंदर क्या-क्या कंटेंट कवर्ड है तो आप देखेंगे दोस्तों कि आपका जो सिलेबस होता है वो काफी कुछ स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के ऊपर बेस्ड होता है। ये क्या होते हैं सर? जैसे अकाउंटिंग के स्टैंडर्ड होते हैं कि अकाउंटिंग कैसे करना है, वैसे ही ऑडिटिंग के भी स्टैंडर्ड होते हैं कि audit कैसे करना है, और हर चीज पे स्टैंडर्ड है। स्टार्टिंग फ्रॉम अगर आपको ऑडिटर अपॉइंट किया है तो आपको कैसे क्लाइंट के साथ एक एंगेजमेंट लेटर साइन करना है, उसके ऊपर स्टैंडर्ड है। और जिसका डिस्कशन अगर आप देखोगे तो आपको सीधे चैप्टर नंबर इलेवन में देखने को मिलेगा, जबकि है जबकि वो एकदम शुरू की बात।
सेकेंड, अपॉइंटमेंट होने के बाद आपको audit शुरू करना है तो आप कहाँ से शुरू करोगे? पहले आप क्लाइंट की जानकारी लोगे और उसको समझोगे, फिर एक स्ट्रैटेजी बना के अपना audit प्लान बनाओगे, तो वो चैप्टर टू। फिर उसके बाद आप उसके यहाँ पे क्या-क्या रिस्क है, कहाँ गड़बड़ हो सकती है, इन चीज़ों को समझोगे, चैप्टर थ्री। और फिर उसके लिए आप audit एविडेंस गैदर करोगे, जैसे कि कोर्ट में जज जजमेंट सुनाने के लिए एविडेंस लॉयर्स के सुनता है, देखता है, इवैल्यूएट करता है और फिर अपना जजमेंट सुनाता है। वैसे ही यहाँ पर भी ऑडिटर एविडेंसेस, वहाँ उसके पास कोई लॉयर नहीं है जो उसको ला के देगा, कोई व्यक्ति नहीं है, उसे खुद ही को एविडेंस ढूंढना है और उसके बेसिस पे उसको खुद ही को अपना एक जजमेंट या ओपिनियन या रिपोर्ट बनानी। तो वो खुद एविडेंस इकट्ठे करता है कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो बातें बताई गई है वो सब सही है या नहीं है, और अगर उसे लगता है सब कुछ सही है तो फिर उसके आधार पे वो अपनी एक रिपोर्ट दे। रिपोर्ट देने से पहले एविडेंस गैदर करने के दौरान उसे कई सारी चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है, जैसे कि बिजनेस बंद तो नहीं हो जाएगा, रिलेटेड पार्टीज के साथ किस तरह की हमारी रिलेशनशिप है एंटिटी की, हमारी कंपनी में कहीं कुछ खामियां तो नहीं मिली है, इंटरनल कंट्रोल्स वगैरह की वीकनेसेस वगैरह। तो ये सब चीज़ों का भी हमें एक्स्ट्रा ख्याल रखना होता है before we give the report which is completion and review. और ऑडिटर को सब चीज़ों का नोट बना के रखना पड़ता है एक वर्किंग पेपर फाइल में, ताकि कल दिन उसके ऊपर अगर कोई सवाल उठाए कि भैया तुमने ये चेक किया था तो कैसे चेक किया था, क्योंकि होगा कोई भी कंपनी में अगर फ्रॉड निकल के आएंगे, जैसे कि बाईजूस के ऊपर आज इतनी सारी सवाल खड़े किए जा रहे हैं कि भैया इन्होंने फेमा का वायलेशन किया, इन्होंने पैसे का गबन किया, अकाउंटिंग का गबन किया, तो डेलॉइट इनके ऑडिटर थे जिन्होंने रिजाइन कर दिया, नहीं करते और रिपोर्ट देते तो उनके ऊपर सवाल खड़े किए जाते। आज उसकी जगह बीडीओ को ऑडिटर अपॉइंट किया है, तो बीडीओ जो audit फर्म है, सीए फर्म है, वो जब audit करेगा बाद में अगर बाईजूस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे कुछ सवाल खड़े रहे तो बीडीओ से पूछे जाएंगे, तो उसके पास अपने वर्किंग पेपर क्या होता है, जो आपकी फाइल होती है जिसमें आपने जो जो चेक किया उसके सबूत होते हैं, आपको उससे प्रेजेंट करना पड़ेगा कि भैया देखो हमने सब चेक किया और हमारे हिसाब से हमने जो रिपोर्ट किया वो सही। तो ये होता है आपका डॉक्यूमेंटेशन। तो ये जितने भी मैंने चैप्टर आपके सामने टिक किए ना दोस्तों, ये सारे टिक किए हुए चैप्टर audit के स्टैंडर्ड्स होते हैं उनके ऊपर बेस्ड है। इसे कहते हैं standards on auditing based chapter. और आप देखना इस कारण से मैंने आपके लिए एक इंडेक्स बनाया है जिसमें मैंने आपको ये भी बता दिया कि इन सभी चैप्टर में कौन-कौन से स्टैंडर्ड्स इंस्टीट्यूट ने कवर किए। आज शुरुआत कर रहे हैं तो आपको बहुत अच्छे से ये चीज़ शायद एकदम रिलेट नहीं करेगी कि यार ये सर क्या बता रहे हैं, बट ये जो आपका पहला फाइल है ये आपको बहुत काम आएगी दोस्तों जब अपनी बैच कंप्लीट होगी और जब आप रिवीजन पे जाओगे। जो थोड़ा बहुत भी audit समझते हैं वो इसे समझेंगे इसका इंपॉर्टेंट कारण क्या है। इंस्टीट्यूट आपको आपके एग्जाम से पहले एक नोटिफिकेशन के द्वारा बताता है कि भाई सीए इंटरमीडिएट के स्टेज पर इतने सारे स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग, जैसे एस होते हैं ना, एस वन टू थ्री, वैसे ही स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग होते हैं, उसमें कोड लगते हैं 200, 210, 220 ऐसे होते हैं। <coughs> वो कोड्स होते हैं, अपन समझेंगे। तो वो बताएगा कि आपके कोर्स में ये सारे स्टैंडर्ड्स हैं। बोलोगे अरे स्टैंडर्ड, हमने जो चैप्टर देखे उसमें तो कहीं स्टैंडर्ड दिख ही नहीं रहे हैं। तो वो सब स्टैंडर्ड के ऊपर बेस्ड चैप्टर बनाए, यानी आपका जो पूरा सिलेबस है उसके इतने सारे आपके चैप्टर्स किसके ऊपर बेस्ड है, स्टैंडर्ड। तो सर हमें क्या स्टैंडर्ड पढ़ना है या चैप्टर? कुछ नहीं, अब तुम्हें इंटर में सिर्फ ये चैप्टर पढ़ना है, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने नया मटेरियल इतना अच्छा बनाया है, इतना सिस्टमैटिक बनाया है कि स्टैंडर्ड का सारा रेलेवेंट कंटेंट बहुत ही अच्छे सीक्वेंस में कवर कर दिया है। हाँ, सीक्वेंस में नॉट भी चैप्टर 1 2 3 ऐसे नहीं पढ़ पाएंगे अपन, क्यों? क्योंकि बीच में कुछ दूसरे चैप्टर्स हैं। तो हम चैप्टर अपने हिसाब से पिक करेंगे, पहले हम चैप्टर 1 लेंगे, फिर 11 लेंगे, उसका रीज़न मैंने आपको अभी समझाया, वो आपको परेशान नहीं होना है। बट 100% आप आईसीएआई का स्टडी मटेरियल फॉलो करके पूरी तैयारी कर सकते हैं। पास्ट में भी एग्जाम के क्वेश्चन आईसीएआई के स्टडी मटेरियल से बाहर नहीं आते। एक और छोटी सी चीज, इन चैप्टर में क्या सिर्फ स्टैंडर्ड का ही कंटेंट कवर्ड है? नहीं, और भी दूसरी थ्योरी दी जाती है। जैसे कि चैप्टर 1 में बहुत सारी थ्योरी मिलेगी, जैसे बेनिफिट्स ऑफ ऑडिटिंग, ये स्टैंडर्ड में कवर नहीं होते पर इंस्टीट्यूट अलग से देता है। जैसे आप बिजनेस स्टडीज में नहीं पढ़ते थे भाई प्लानिंग के क्या बेनिफिट है, ऐसे कुछ थ्योरी कंटेंट है, वो सब चैप्टर 1 में कवर्ड है। तो मैंने आपको एक छोटी सी मैपिंग दे दी है, ये सब आपको मिलेगा। कैसे मिलेगा? आपको एक गूगल ड्राइव का लिंक शेयर किया हुआ है, उसमें जितनी चीज़ें मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ ये सब आपको लेक्चर वाइज मिल जाएंगे। तो जो हमारा पहला लेक्चर था उसे हम इंट्रोडक्टरी लेक्चर कहते हैं, और ये हमारा रियल में फर्स्ट लेक्चर है, वो जो यूट्यूब पर है जिसमें सिर्फ बताया है कि बेसिक audit क्या होता है और आपके सिलेबस के बारे में, बैच के बारे में। यहाँ से अपन चैप्टर 1 शुरू करेंगे, ये अपना कंटेंट स्टार्ट होगा यहाँ से। तो ये आपके लिए एक रेफरेंस पॉइंट हो जाएगा दोस्तों। और इसी बैकग्राउंड के साथ अब अपन शुरुआत करते हैं किससे, we will start with our very first chapter. ये सब हम ब्रह्मास्त्र से कवर कर रहे हैं। आपके पास ब्रह्मास्त्र आ जाएगी इन सम टाइम, तब तक के लिए आपको इसकी पीडीएफ दी जाएगी, आप इसके प्रिंट आउट निकाल के साइड में नोटिंग कर दीजिए। जब मेन बुक आएगी तो दोबारा थोड़ी सी नोटिंग करना पड़ेगी, अच्छा उस बहाने रिवीजन हो जाएगा, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज।
आप चाहते हैं अदरवाइज आईसीएआई के स्टडी मटेरियल से कवर करना, तो दोस्तों जी हाँ, ये मेरा वचन है और अपना वचन ही शासन तो नहीं है, लेकिन ये प्रशासन है। <laughs> मैनेजमेंट अपना ऐसा दोस्तों कि पूरा आईसीएआई का स्टडी मटेरियल ही ब्रह्मास्त्र है। इनफैक्ट जैसे जैसे अपन चैप्टर कवर करेंगे क्लास क्लास में, वैसे ही आईसीएआई का स्टडी मटेरियल भी ओपन करूंगा और मैं आपको डेली बेसिस पे जो अपन ने यहाँ पे कवर किया आईसीएआई के स्टडी मटेरियल में कहा है वो दूंगा। और आप यूं समझ लीजिए कि एक इंपॉर्टेंट फुल स्टॉप कॉमा भी आईसीएआई के स्टडी मटेरियल का हमारे मटेरियल में कवर नहीं हो, ऐसा नहीं होगा। यानी हम जो पढ़ रहे हो पूरा आईसीएआई स्टडी मटेरियल पढ़ रहे हो। इनफैक्ट सारे चैप्टर सेम उसी फ्लो में बनाए गए हैं जैसे आईसीएआई का स्टडी मटेरियल। तो सर अपन आईसीएआई स्टडी मटेरियल से ही पढ़ लेते हैं। अरे गजब, क्या गजब एग्जाम सोच है तुम्हारी, बहुत सही बोला तुमने। आईसीएआई के स्टडी मटेरियल से अगर तुमने audit पढ़ लिया दोस्तों तो तुम्हारी नैया पार लग जाएगी थ्योरेटिकली, क्यों? क्योंकि एग्जाम में तो वही आता है, पर तुम पढ़ ही नहीं पाओगे। मैं तुमको आईसीएआई का स्टडी मटेरियल बता, आ जाओ। ये आईसीएआई का इंस्टीट्यूट का स्टडी मटेरियल है। अगर तुमको साइड में छोटा सा पेज नंबर दिख रहा है तो देख लो, इट इज 825 पेजेस, इंडेक्स पेज तो जोड़ा नहीं। तो पहली चीज ये 825 पेज का मटेरियल है और ये मटेरियल में ये ऐसा मटेरियल है, आप कंपेयर कर लो अभी। ये है ओरिजिन ऑफ ऑडिटिंग, जिसमें पूरी कहानी बताई गई है audit कैसे ओरिजिन हुआ है। इसी चीज़ को आप, इससे पहले तो ठीक है ये इंट्रोडक्शन है जिसमें कुछ ऐसा खास होता नहीं, तो ये ओरिजिन और ऑडिटिंग को इसी चीज़ को जो वहाँ पे दिया है मैंने यहाँ पे दे रखा है इस तरह। तो हर पर्टिकुलर पैराग्राफ का क्या क्रक्स है, उसका सीक्वेंस, उसकी हेडिंग डाल दी, 1 2 3 4 5 दे दिया। एग्जाम में कितना इंपॉर्टेंट है वो सेकेंडरी वो मैं मार्क कराते जाऊंगा, बट आप इसको देख के और उसको देख के एक चैप्टर में ही कंपेयर करके समझ जाओगे कि है पूरा ECI study material but formatted with emphasis on important things, better sequencing, use of color codes wherever we can do or it is required to make the whole subject more interesting, the content more interesting, even without losing anything of the. तो ये मेरा वचन है दोस्तों कि आपका आईसीएआई का स्टडी मटेरियल अलग से रेफर करने की जरूरत नहीं है। क्वेश्चन बैंक जो आपकी होगी, जो हम साथ-साथ में कवर करेंगे क्लास में, क्योंकि हमारी ये रेगुलर फुल फ्लेजेड बैच है, सारे question ICAI study material past exam के जो अभी भी रेलेवेंट है, आरटीपी, एमटीपीज वगैरह सब आपकी क्वेश्चन बैंक में कवर्ड है। आपको वो देखने के अलावा कुछ देखने की जरूरत नहीं है। और एमसीक्यू बुक जो आपके साथ शेयर की जाएगी उसमें आईसीएआई के सारे रेलेवेंट एमसीक्यूज है, उसके अलावा आपको और कुछ देखने की जरूरत नहीं है। इनफैक्ट इंस्टीट्यूट ने अपनी वेबसाइट पे एमसीक्यूज आपकी बोर्ड ऑफ स्टडीज ऐप पे और वेबसाइट पे लॉगिन आईडी पासवर्ड के अंदर दिए हैं, वो भी इनकॉर्पोरेटेड है आपकी एमसीक्यू बुक में। तो वहाँ पे आप सॉल्व करोगे पर आप बाद में रेफर कैसे करोगे, इसलिए प्रिंटेड फॉर्म में अवेलेबल है, आप बाद में इसको रिव्यू भी।
इसी के साथ दोस्तों शुरुआत करते हैं अपन लोग अपने पहले चैप्टर की, जिसका नाम है nature objective and scope of audit. Theory chapter है दोस्तों, audit ऐसे पूरा ही थ्योरी है, पर बड़ा इंटरेस्टिंग है। और क्या बात कर रहे हो सर, अरे बहुत इंटरेस्टिंग। बस आपको क्या करना पड़ेगा, बस अप्रोच आपकी सही होना चाहिए। वो अप्रोच डेवलप करने के लिए आपको कुछ समय के लिए मेरे हवाले कर देना होगा। जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ उस तरीके से आपको पढ़ना शुरू करना पड़ेगा। वचन है मेरा, पहला चैप्टर होगा, उसके बाद आप क्वेश्चंस उठा के देखना, आप बोलोगे यूं क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं हमारे, सॉल्व ही नहीं हो रहे, याद भी रह रहे और बढ़िया कॉन्फिडेंस भी है कि हमारे पास इंस्टीट्यूट का मटेरियल भी कवर्ड हो रहा है और मस्त एग्जाम में जो पास्ट में क्वेश्चन आए हुए हैं वो भी सॉल्व हुए हैं और हमारी एग्जाम में जो आने वाला है वो भी सॉल्व। तो बताओ दोस्तों क्या बोलते हैं, शुरू करें इसी के साथ chapter number one, nature objective and scope of audit. <clears throat> सबसे पहले इन्होंने ओरिजिन दिया है ऑडिटिंग का, नॉट रियली वेरी इंपॉर्टेंट, एक बैकग्राउंड बनाने के उद्देश्य से कि भाई audit शुरू कहाँ से हुआ। सबसे पहले इन्होंने कहा कि हमें भारत में चाणक्य के कौटिल्य के द्वारा दिए गए अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स के अंतर्गत audit के कुछ कंटेंट देखने को मिले। There were references given to auditing. बात की गई थी कि भैया राज्य को साल में अपने बही खाते एक बार फाइनल करना चाहिए, अकाउंटिंग ईयर का कंसेप्ट उन्होंने इंट्रोड्यूस किया। बताया कि हर साल के खाते हर साल क्लोज होना चाहिए और इसका एक व्यक्ति के द्वारा निरीक्षण, क्रॉस चेक, audit कराया जाना चाहिए। ऐसा करा लेने से किसी प्रकार के अगर कहीं कोई मिसस्टेटमेंट फाइनेंशियल स्टेटमेंट में due to abuse of power हुए तो वो तो पता। इसी के साथ दोस्तों एक पहली टर्म आपके सामने आ गई विच इज मिसस्टेटमेंट। अगर आपने audit की अपनी एक सेपरेट कॉपी बना ली है दोस्तों, <clears throat> बहुत अच्छी बात है, नहीं बनाई है तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप कृपा करके बना लीजिए। मैं आपको एक सेपरेट फाइल बना के आपके साथ शेयर कर रहा हूं, विच इज बेसिकली ऑन, ये छोड़ो ये डेट वेट ये random, important repetitive terms in audit. Sir ये सारी इंपॉर्टेंट रिपीटेटिव टर्म्स जो audit में आ रही हैं, इसका अगर आप एक कोई मटेरियल कंटेंट डेफिनेशन ही दे दो तो मज़ा आ जाए। बिल्कुल दूंगा, लेकिन दिक्कत यह है कि वहाँ पे भी जो लैंग्वेज होगी वो कौन सी वाली लैंग्वेज होगी, जो डेफिनेशंस में लैंग्वेज दी गई है स्टैंडर्ड में, टेक्निकल। और यहाँ अपन लिखेंगे तो अपने पास खुली छूट है, अपन मस्त खुले आसमान के नीचे उड़ते पंछी की तरह जैसा जो लिखना चाहें, जहां घूमना, जैसी बात करना चाहें वैसा कर सकते हैं। यानी कि यहाँ हमारा उद्देश्य इन टर्म्स को समझाना होगा। भूल के भी ये मत सोचना कि ये टर्म समझाने का उद्देश्य मेरा क्या है, आप एग्जाम में इन्हें कोट कर पाओ, नहीं, ग्रास्प करने। कभी भी आप पढ़ोगे ना तो audit में आप यूं समझ लो दोस्तों, ऐसा बोलते किसी ने एक शोध किया, research करी, तो उन्होंने कहा कि 500 ऐसे वर्ड है जिसमें 70% कन्वर्सेशन कवर हो जाते हैं अंग्रेजी में। इंग्लिश के 500 वर्ड्स आप ले लीजिए, 70% कन्वर्सेशन उन 500 वर्ड से आमतौर पे जो लोग करते हैं पूरे हो जाते हैं। और कुछ 900 हज़ार वर्ड्स अगर ले ले तो उसमें 90% कन्वर्सेशन कवर हो जाते हैं। इसे डिक्शनरी में आपको हज़ारों लाखों वर्ड्स मिलेंगे, बट यही रिपीटेटिवली यूज। तो आप यूँ समझ लो यहाँ पर भी हम ऐसी कुछ 20-25 टर्म जो आपको हर जगह देखने को मिलेगी उसकी एक नोटिंग कर लेंगे, ताकि आप कभी भी पढ़ो और आपके मन में वापस से डाउट आए तो आप ये टर्म एक बार देख लेना, इसके रेफरेंस देख लेना। आप यूँ समझ लो दोस्तों, आप ऐसे audit की टर्म्स पढ़ोगे, ऐसे कंटेंट, टेक्निकल लैंग्वेज और जार्गन पढ़ोगे ही नहीं, एग्जाम में लिख पाओगे कि आपको उसका मीनिंग फील करने को मिलेगा। मिसस्टेटमेंट का मतलब क्या होता है? जैसा नाम वैसा काम। मिसस्टेटमेंट यानी कोई गलत चीज स्टेट कर दी गई, मिसस्टेटमेंट। <laughs> तो मिसस्टेटमेंट का मतलब क्या होता है? It simply means an incorrect or an inadequate statement in financial statements. हमारा सब कुछ एक ऑडिटर का सारा वास्ता किससे है, हम किसका audit कर रहे हैं? हम ये कोई audit नहीं कर रहे कि भैया इंडियन क्रिकेट टीम ने क्रिकेट ढंग से खेला या नहीं। Audit मतलब क्रॉस चेक करना और कुछ। तो क्रॉस चेक कोई भी चीज़ होती है, सड़क बनी तो उसका भी audit होता है कि भैया सड़क जैसी बोली गई थी वैसी बनी कि नहीं। फ्लाईओवर बना उसका भी audit होता है कि ये इंजीनियरिंग इसकी वैसी हुई है जैसी बताई गई थी। हम सिर्फ किसका audit कर रहे हैं? Balance sheet, P and L, financial statement. उर्फ सिंपल सी बात करें जो अपन समझते हैं कि भैया किसी कंपनी के बही खाते फाइनेंशियल उसने बनाए उसको क्रॉस चेक कर audit.
भाई ऐसे केबीसी भी अपना audit कराता है कि क्या हम निष्पक्ष रूप से जो भी हमारे पास आवेदन आ रहे हैं उनका सिलेक्शन कर रहे हैं। ऐसा तो नहीं अमित भाई अपने कोई जान पहचान के व्यक्ति का ही क्या कर रहे हैं, सिलेक्शन कर रहे हैं, तो ये भी audit हो सकता है। ऐसे जमाने भर के कुछ भी हो सकते हैं। कोई भी चीज़ क्रॉस चेक कराना है एक व्यक्ति के द्वारा जो खुद उसका भागीदार नहीं है, somebody who is not a part of something, when checking anything and giving his opinion report that yes, this was done correctly, there was no kind of mili bhagat involved, misstatement, wrong tensions, तो ये भी audit है। पर हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स के audit की बात करें, बैलेंस शीट पी एंड। तो अगर आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कहीं कोई चीज गलत लिखी है या जो बताना चाहिए था पर्याप्त नहीं बताया है, ओमिट किए, तो उसे मिसस्टेटमेंट कहते हैं। ये हो सकता है आपका मैनेजमेंट नोइंगली दे तो उसे फ्रॉड कहते हैं। हो सकता है अनजाने में हो गया हो तो उसे एरर कहते हैं। मिसस्टेटमेंट किससे रिलेटेड हो सकता है? It can be related to classification, measurement, presentation और डिस्क्लोजर। टेक्निकली नहीं, समझने के लिए, समझाने के लिए लिख रहे हैं। नोट करेंगे आप लोग भी साथ साथ में। हाँ, थोड़े समय तक आपको मेरे हिसाब से चलना पड़ेगा। अपन audit को सिर्फ समझेंगे नहीं, याद नहीं करेंगे, फील कर पाएंगे। <clears throat> क्लासिफिकेशन एग्जाम्पल से समझाता हूँ। रेड में हाईलाइट, ब्लैक में थ्योरी और ब्लू में एग्जाम्पल्स। एक्स्ट्रा कोई भी चीज़ तो पिंक। अगर आपके पास चार कलर की पेन हो सके तो आप भी ले आइए, पिंक नहीं मिल रहा है ग्रीन यूज़ कर लीजिए। तो जैसे क्लासिफिकेशन में मैंने क्या किया, कैपिटल एक्सपेंडिचर को रेवेन्यू बुक कर दिया या वाइस वर्सा। मशीन खरीद के लाया, खर्चा बुक कर दिया। मशीन में रिपेयर किया, मशीन की कॉस्ट में ऐड कर दिया। ये गलत है। जान करके किया ताकि मैं प्रॉफिट कम ज़्यादा कर सकूं तो फ्रॉड है, अनजाने में हुआ तो एरर है। मेजरमेंट, वैल्यूएशन, तो इसका मतलब मैंने क्या किया, डिप्रिसिएशन कम चार्ज किया ताकि कंपनी के प्रॉफिट ज़्यादा दिखे। कोई ऐसा क्यों करेगा भाई, प्रॉफिट ज़्यादा तो शेयर की प्राइस बढ़े। तो ये मेजरमेंट का इशू है, इससे अमाउंट आपने गलत की। सेल्स ओवरबुक कर दी, जैसा बाईजू ने किया ऐसा लोगों ने कहा, यानी अप्रूवल पर माल दिया था पर सेल बुक कर दी ज़्यादा सेल दिखाने के लिए। प्रेजेंटेशन, करंट को नॉन करंट दिखा दिया।
होता है ना बैलेंस शीट में असेट लाइबिलिटी में current non current. Disclosure, let's say secured unsecured, हमारी कोई असेट हमने गिरवी रखी थी, बताया नहीं कि इसके अगेंस्ट में चार्ज क्रिएटेड है, डिस्क्लोजर नहीं दिया। रिलेटेड पार्टी के साथ कोई ट्रांजैक्शन हुए नहीं बताए। जैसा अभी आपने सुना हो तो ऐसी नियम होती है दोस्तों, अपन देखेंगे एडवांस अकाउंट्स में आप एस एटीन रिलेटेड पार्टी डिस्क्लोजर्स कहता है कि हर कंपनी ने जो भी रिलेटेड पार्टी के साथ ट्रांजैक्शन किया अनिवार्य रूप से उसे बताना होता है नोट्स टू फाइनेंशियल स्टेटमेंट में। तो अडानी के ऊपर जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट बीच में आई थी, आपने कभी सुनी हो उसके बारे में, तो उसमें हुआ यही, उन्होंने बहुत सारे आरोप लगाए अडानी के ऊपर और कहा कि ये देखिए ये सारी गड़बड़ है, जिसमें एक बड़ा आरोप ये था कि उनकी कोई सिंगापुर में उनके कोई भाई की कंपनी है और अडानी से माल वही खरीद रही है जिससे अडानी की सेल बढ़ के दिख रही है और वो बढ़ी हुई सेल से अडानी लोन ले रहा है, जबकि एक्चुअल में कुछ भी नहीं है, वो आदमी माल खरीदना सिर्फ बुक्स पे खरीदने का काम। तो यहाँ से सेल बुक होती है और फिर वही आदमी अडानी को कुछ सप्लाई भी कर रहा है, वो परचेज भी बुक हो रही है, नेट सेटलमेंट हो रहे हैं, पैसे का कोई लेन देन हो नहीं रहा है, बस बुक्स में सेल परचेज सब बड़ा बड़ा के दिखाई जाए। तो ये मिसस्टेटमेंट का मतलब क्या है? गड़बड़। गड़बड़ कौन कर सकता है? अनजाने में हो सकती है, जान करके हो सकती है। जान करके करेंगे तो कौन करेंगे? एम्प्लॉय कर सकते हैं, टॉप मैनेजमेंट कर सकते हैं। तो हमारे चाणक्य भाई ने, हमारे कौटिल्य जी ने कहा कि भैया जब राज्य के खाते बनते हैं तो उन खातों में ऐसा हो सकता है कि गड़बड़ हो, और ये गड़बड़ जान करके करी जा सकती है। क्यों? क्योंकि धनानंद जैसे कभी आपने चाणक्य मौर्यन एम्पायर से पहले धनानंद को बाहर करके चंद्रगुप्त मौर्य जब आए तो उन्होंने बोला कि भैया ये जो इस तरह के धनानंद जैसे राजा होते हैं ये अपनी पावर का अब्यूज करते हैं, ये जनता का पैसा जनता के कल्याण में खर्च करने की जगह अपने पर्सनल शौक के लिए पूरा करते हैं और बताते हैं कि जनता के कल्याण में खर्च किया। तो इसलिए ज़रूरी है कि कोई इसका क्रॉस चेक निष्पक्ष रूप से करे और बताए कि भैया ये देखिए ये खर्च। तो आपने सुना होगा दोस्तों, अभी बहुत सारे एग्जाम्पल ऐसे ही चलेगा अभी शुरू में, थोड़ा बेस बनते जाए, अपना समझ में आते जाए, फील होते जाए। भारत पे के फाउंडर के ऊपर, अरे क्या नाम है उसका बताओ, ओ ग्रोवर, ग्रोवर, यूट्यूब यूट्यूब देखते हो तो आमतौर पे तुमको देखते रहे। तो भारत पे के जो फाउंडर थे उनके ऊपर क्या आरोप लगाया गया कि इन्होंने खर्चे बुक किए भारत पे जिस पे जनता का पैसा लगा हुआ है, इक्विटी फंडिंग ले रखी है ना कईयों से उन्होंने, और वो खर्चे उन्होंने बुक करे और वो खर्चे एक्चुअल में खर्चे ही नहीं थे, वो पैसा घर ले गए। तो उनके ऊपर आरोप लगाया कि उन्होंने प्लेसमेंट कंसल्टेंसी के नाम पर कि भैया हमने एम्प्लॉय को रखा तो उसके लिए कंसल्टेंट हायर किया था, उसने वो एम्प्लॉय रिक्रूट करवाया, उसको कमीशन दिया सत्तर अस्सी करोड़ रुपए का, और मालूम पड़ा कि वो सत्तर अस्सी करोड़ का कमीशन जिस प्लेसमेंट एजेंसी को दिया है वो उनकी वाइफ की है, और उसकी वाइफ ने कोई सोर्स किया ही नहीं था, वो तो लोग डायरेक्ट आए थे हमारे पास, पर दिखा दिया था कि उन्होंने सोर्स किए थे और उनको कमीशन दे दिया, और इससे कंपनी के अस्सी करोड़ रुपए बाहर उनके खाते में डलवा दिए। तो ये तो फ्रॉड है, गलत हो रहा है, ये जो हो रहा है सही नहीं हो रहा है, इसे कहते हैं मिसस्टेटमेंट। अभी आरोप लगा है, प्रूव होगा वो आगे की बात है। तो अगर audit हुआ और ऑडिटर ने ये चीज़ चेक करी तो वो रिपोर्ट करेगा कि भैया ये चीज़ हमने पाई। तो सर क्या ऑडिटर ऐसे सारे फ्रॉड्स पता कर लेता है? अभी तो पार्टी शुरू हुई है बेटा, अभी शुरुआत हुई है, धीरे धीरे हौले हौले ये डिस्कशन आगे बढ़ेगा, तब आप और समझते जाएंगे ऑडिटर कितने तक के फ्रॉड्स ढूंढ पाता है। एक्सक्यूज मी। फिर उसके बाद तो भाई ये तो फोर्थ सेंचुरी बिफोर क्राइस्ट की बात थी, बहुत पुरानी बात। उसके बाद medieval times which is your twelfth to sixteen century, इस दौरान audit शब्द का ओरिजिन हुआ। तब क्या होता था, ये शब्द आया एक लैटिन वर्ड ऑडियर से, जिसका मतलब होता है टू हियर। तो auditor used to hear the accounts read out to them to check that employees were not careless and negligent. इसमें क्या होता था, एक व्यक्ति को बिठा दिया जाता था और उसको बोलते थे सारे खर्चे एक आदमी आएगा और वो सारे पढ़ेगा, और आप सुन के उसमें कोई भी खर्चे पे आपको डाउट हो रहा है तो आप <clears throat> पूछिए और पूछ कर बताइए, ओके नोटेड, और आपको लगता है डाउट है तो उस पर क्वेश्चन रेज करिए। तो इसलिए सुनते थे और उसके आधार पे हम बोलते थे कि भैया ये चेक करो, ये गड़बड़ तो नहीं है, ऐसा पता करते थे कागज। तो सुनकर आइडेंटिफाई किया जाता था, that was to hear, audire, audit, ये शब्द का जन्म हुआ। पर ये सब काम कहाँ तक ठीक थे, बट ज़्यादा जब कुछ कॉम्प्लिकेशन नहीं थे। पर दोस्तों फिर यूरोप में हुआ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन शुरू, ये 1867 से आपका शुरू हुआ और फिर ये नाइनटीन ट्वेंटी सेंचुरी तक चलता रहा।
इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन मतलब कुछ भी नहीं है, मास स्केल पर प्रोडक्ट बना के जनता के लिए बनाना शुरू किया। अब आप एक चीज़ समझो, ऐसे केस में अभी तक क्या हो रहा था, राज्य है तो राज्य में मंत्री है वो सब देख रहे हैं राज्य, पर यहाँ पे अब क्या हो रहा है, ऐसा नहीं है, इट इज़ डिस्ट्रीब्यूटेड, हर कोई माल बना रहा है और जनता के लिए बना रहा है और खूब सारा माल खरीदा जा रहा है, बेचा जा रहा है। तो ज़रूरत पड़ी प्रॉपर अकाउंट्स बनाने की और उनकी प्रॉपर चेकिंग कराने। तो क्योंकि ट्रेड बहुत बढ़ गया और शुरुआत यूरोप से हुई, इसके लिए ज़रूरत पड़ने लगी कि भैया हम अपॉइंट करें किसी व्यक्ति को जो चेक करे कि जो मैनेजमेंट बोल रहा है वो सही है या नहीं। मैनेजमेंट जिम्मेदार होता है किसके लिए, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए। एक चीज़ ध्यान रखना हमेशा, ऑडिटर कौन है जो क्रॉस चेक कर रहा है, वो, वो खुद बना नहीं रहा है, हम बनाने वाले नहीं है, हम सिर्फ क्या करते हैं, क्रॉस चेक करते हैं। मतलब क्या है, मतलब इसका ये है कि भारत पे अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना दिए, फिर ऑडिटर को बुलाया और उस ऑडिटर को फिर बोला कि भैया चेक कर सब सही है या नहीं, उसको गलती मिली तो उसने रिपोर्ट। जैसे बताया किसी ने गुजरात से है, तो गुजरात में आपके सरदार वल्लभ भाई पटेल का बड़ा सा <clears throat> स्टैचू बनाया गया, टेंट सिटी का निर्माण किया गया। अब वहाँ पे जो भी खर्चे हुए वो सरकार ने किए, तो एक ऑडिटर होता है, तो क्योंकि आप देखो सबसे पहले राज्य में ऑडिटर आए, तो ऐसे आज भी ऐसा होता है दोस्तों कि गवर्नमेंट के सारे एक्सपेंडिचर का audit करता है और उस आदमी को नाम बोला जाता है controller and auditor general, C and A G. तो आज भी भारत में सारे सरकार के खर्चों के ऊपर चेक कौन करता है, C and A G, controller and auditor general of India. ये एक व्यक्ति है क्या, आज जैसे प्रधानमंत्री एक पोस्ट होती है ना, वैसे ही सी एंड ए जी एक पोस्ट है। इसके साथ बहुत सारे लोग हैं, कई सारे डिपार्टमेंट है। जैसे पीएमओ आपका ऑफिस है, वैसे ही इसका भी क्या होता है, पूरा सी एंड ए जी का एक ऑफिस होता है, supreme audit institution of India. देखेंगे अपने सिलेबस। तो इसने क्या किया, चेक किया पूरा, और चेक करके फिर ये रिपोर्ट करता है कि भैया यहाँ यहाँ खर्चे जो हुए ये अप्रूव नहीं थे, इसका कोई अप्रूवल नहीं हुआ, ये मार्केटिंग पे इतने ज़्यादा खर्चे हुए, ये अलाउड ही नहीं थे फिर भी किए गए, ये सब ऐसी रिपोर्ट। क्या बात कर रहे हो सर, वाकई ऐसा होता है क्या? हाँ होता है, और रिपोर्ट में लिखा हुआ भी आता है। आप न्यूज़पेपर पे फॉलो करते हो तो कई बार ऐसा देखना आएगा सुना किसी एन डी जी ने रिपोर्ट किया है कि इस पर्टिकुलर जगह पे सरकार ने इतना वेस्टफुल एक्सपेंडिचर किया, एडवर्टाइजमेंट्स के ऊपर इतने सारे खर्चे किए गए जो कि सैंक्शन भी नहीं थे, ऐसे आपको रिपोर्ट देखनी। तो इसका होता क्या है, बाकायदा पार्लियामेंट में डिबेट होती है, डिस्कशन होता है, सब आएगा। अभी तो पार्टी शुरू हुई है।
तो जो खाते बना रहे हैं उसके अलावा कोई एक व्यक्ति है जो उसे चेक कर रहा है और अपनी रिपोर्ट में बता रहा है सब सही है नहीं है। तो गवर्नमेंट एंटिटीज इन इंडिया में क्यों? क्योंकि पहले ज़्यादातर इंडस्ट्रियल या कमर्शियल एक्टिविटीज सरकार के हाथ में ही थी, और ऐसे भी 1860 तो इसका मतलब क्या है, बेसिकली देश गुलाम था अंग्रेजों का। तो तब अंग्रेजों ने क्या किया, auditor general of India appoint किया और उसे अकाउंटिंग और ऑडिटिंग के फंक्शंस दिए। उसे बोला भैया खाते कैसे बनाना है तुम बताओ, उसके आधार पे जहाँ जहाँ पर भी क्या हो रहा है, लेट्स से कोई इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन का हमारा ऑफिस है या लेट्स से कोई रेलवेज हम चला रहे हैं, तो ये सब वो लोग क्या करेंगे, इन सारी चीज़ों के बही खाते बनाएंगे और फिर तुम उसको audit करना, कैसे खाते बनाना है ये भी तुम उनको समझाओ। और फिर ऑडिटर जनरल का ऑफिस बाद में क्या हुआ, स्टैट्यूटरी रिकग्निशन। स्टैट्यूटरी शब्द का मतलब क्या होता है, लीगल, बस और कुछ नहीं। उसे एक लीगल रिकग्निशन मिल गया और उसे नाम दे दिया गया controller and auditor general of India. अभी मुर्मू साहब इसके क्या है, सी एंड ए जी हैं भारत। सर ये सी ए होते हैं क्या नहीं? ये बेसिकली आप यूँ समझ लो आई ए एस I P S अफसर होते हैं जो रैंक में बढ़ बढ़ के इस तरफ पोस्ट हो जाते हैं। ये इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है जो कि रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, सरकार की सारी रिसीप्ट और एक्सपेंडिचर का audit करना। इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी का मतलब क्या है, स्वतंत्र कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि संवैधानिक, यानी भारत के संविधान में सी एंड ए जी के प्रावधान डाले गए और कहा गया है भारत के संविधान में क्या कि सरकार के सारे बही खातों को स्वतंत्र रूप से चेक करने वाला ऑफिस होगा सी एंड ए जी। तो कल दिन अगर मोदी जी सी एंड ए जी को बोले सुन सी एंड ए जी ये वाला एरिया चेक मत कर, तो सी एंड ए जी बोलेगा मोदी जी हम आपकी पूरी इज्जत करते हैं लेकिन क्षमा करें, आपका हमारे ऊपर किसी प्रकार का कोई जोर नहीं चले। क्या मोदी जी सुप्रीम कोर्ट के जज को बोल सकते हैं कि ये वाला केस हमारे फेवर में सुनाना, ये केस मत सुना? सवाल ही नहीं उठता। वो एक स्वतंत्र कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, ऐसे ही सी एंड ए जी भी एक इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी। पर सी एंड ए जी तो गवर्नमेंट एंटिटी का audit कर रहा है, तो फिर प्राइवेट एंटिटीज का audit कौन करेगा? तो इसके लिए फिर उन्नीस सौ उनपचास में निर्माण हुआ दोस्तों हम सबका दुश्मन नंबर वन है <laughs> जो हमारे और हमारे सीए की डिग्री के बीच में आईसीआई, ऐसा नहीं बोलते। Institute of Chartered Accountant of India was established as a statutory body. Statutory यानी लीगल बॉडी। कैसे लीगल बॉडी है, इसके लिए पूरा एक्ट पारित किया गया पार्लियामेंट।
हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी नहीं है, भारत के संविधान में नहीं लिखा है आईसीएआई बनाया जाएगा, पर एक एक्ट के अंतर्गत पार्लियामेंट ने पास किया एक एक्ट, जैसे जीएसटी का एक्ट पास हुआ, इनकम टैक्स का एक्ट पास हुआ है, वैसे ही सीए एक्ट 1949 पास हुआ और हमारा प्रोफेशन बनाया गया चार्टर्ड अकाउंटेंसी का, और बोला गया आईसीएआई एकमात्र संस्थान है जो चार्टर्ड अकाउंटेंसी के प्रोफेशन को भारत में रेगुलेट। ये है बेटा ओरिजिन ऑफ ऑडिटिंग से रिलेटेड कुछ काम के तथ्य जो आपको पता होना चाहिए। Important? No, not really important. एक बैकग्राउंड बनाने ये समझने, ठीक है। फिर आते हैं अपन meaning and nature of audit. ये इंपॉर्टेंट है क्या? बहुत ही बेसिक है, पर इंट्रोडक्टरी क्लास में हमने ये डेफिनेशन समझने के उद्देश्य से डिस्कस की थी। अब अपन इसे एग्जाम के उद्देश्य से डिस्कस करेंगे, इसमें क्या मुद्दे दिए गए हैं और अगर आता है तो हमें क्या पढ़ना है, क्या लिखना है, क्या कहना है। Okay guys, let's get go in audit. ठीक है भाई, यहाँ तक थोड़ी स्पीड स्लो कर दीजिए लिखने की। ओके, बाकी अदरवाइज देखो ये बेसिक बैकग्राउंड वाली चीज है। आइए, An audit is an independent examination of financial information of any entity, whether profit oriented or not, irrespective of size or legal form. Any entity लिखा है तो लिखने की जरूरत ही नहीं है, पर समझाने के लिए लिख दिया इन्होंने। When such an examination is conducted with a view to express an opinion there. तो ये मीनिंग और नेचर ऑफ ऑडिटिंग, audit की डेफिनेशन कह सकते हो। सबसे पहले कहा है कि ये एक स्वतंत्र जांच है, इंडिपेंडेंट है, एग्जामिनेशन है, फाइनेंशियल मैटर का, वित्तीय मुद्दों का, फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन। किसकी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन? किसी संस्थान की, व्यक्ति की हो सकती है क्या कराना चाहे, पर नॉर्मली एंटिटी यानी बिजनेस के audit होते हैं। पर बिजनेस जरूरी नहीं है प्रॉफिट मेकिंग बिजनेस हो, चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन के भी हो सकते हैं। प्रॉफिट बनाने वाली हो या नहीं, छोटी हो हो, कंपनी हो, पार्टनरशिप फर्म हो, प्रोपराइटरशिप फर्म हो, किसी का भी audit हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। कोई भी संस्थान, इंस्टीट्यूशन, सेपरेट लीगल एंटिटी हो नहीं हो, कोई फर्क नहीं। बस ये बात तय है कि जो आप एग्जामिनेशन कर रहे हो उसमें उसका आपका उद्देश्य उस पर एक राय कायम करना। कैसी राय? कि क्या हमारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो बनाए गए सही है या नहीं।
तो अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से स्टडी मटेरियल में दिए गए कंटेंट के आधार पर अपन इसका एनालिसिस करें। क्या कहा गया है? Audit is an independent examination of financial information. तो सबसे पहला सवाल है इंडिपेंडेंस का मतलब क्या? इंडिपेंडेंस, स्वतंत्र, बताइए। इतनी गजब डेफिनेशन दी है जो आपको याद रखना पड़ेगी exam point of view. Independence means that judgment of a person is not subordinate to the wishes or direction of another person who has engaged him. Superb. Beautiful definition. कहा गया है judgment of a person is not subordinate to the wishes of the person appointing him. मेरे निर्णय उनकी इच्छाओं पर आधारित नहीं है जिन्होंने मुझे नियुक्त किया। यानी मैं वो कठपुतली नहीं हूँ जिसे मुझे अपॉइंट करने वाले लोग चला सकते हैं। मैं एक स्वतंत्र व्यक्ति जिसको अपॉइंट करने वाले लोग ये नहीं कह सकते कि मैं जैसा कहूँ वैसा कर। इनफैक्ट मैं इंडिपेंडेंटली यानी बिना उनके इन्फ्लुएंस के जो सही है उस पर अपना ओपिनियन। समझिए बहुत ध्यान से, आराम से। Audit किसी भी एंटिटी का होता है तो प्रोसेस क्या होता है आपको मैं समझा। प्रोसेस में सबसे पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए जाते हैं, बैलेंस शीट पी एंड एल। और इस बैलेंस शीट पी एंड एल को खास तौर पे जब आप कहीं जमा करते हो तो सवाल उठता है कि भैया आपने जो बनाया वो सही है या नहीं है, कैसे पता पड़ेगा? क्योंकि मुझे सिंपल सी एक बात पता, तुम कुछ दोस्तों ने न्यू ईयर की पार्टी प्लान करी, पचास दोस्तों का अपना ग्रुप है, मस्त कॉन्ट्री पार्टी रखने की बात हुई और दो लोगों को जिम्मा दिया कि भैया तुम डिसाइड करो क्या करना है। ऐसा हमारे यहाँ होता है, हर साल हम दो लोग आइडेंटिफाई करते हैं, वो पूरी पार्टी मैनेज करते हैं। हज़ार रुपये का फिक्स कंट्रीब्यूशन सबने दिया, पचास हज़ार रुपये उन्होंने इकट्ठे कर दिया। अब वो पूरी पार्टी प्लान करेंगे। करने के बाद वो बाकायदा पूरे खाते बना देते हैं कि भैया कितने खर्चे हुए, बच जाते हैं तो बढ़ जाते हैं वापस से, ज़्यादा लगते तो वापस सब लोग देते। उन्होंने पार्टी होने के बाद में एक पूरा ब्यौरा बना के दे दिया कि भाई देखो ये ये खर्चे हुए, हमने उन पे विश्वास कर लिया। बोल रहे तो क्या झूठ बोलेंगे। पर यही बताइए दोस्तों कि अगर ऐसा आप पचास दोस्तों के बीच में होने की बजाय समझिए कि हमारी स्कूल के दस अलग-अलग क्लासेस के पचास-पचास बच्चों ने मिलकर पाँच सौ बच्चों की न्यू ईयर पार्टी प्लान कर, सब हज़ार रुपये दे रहे, पाँच लाख रुपए इकट्ठे हो गए और दो लोगों को जिम्मा दिया है पूरी पार्टी मैनेज करना। ऐसी सिचुएशन में कहीं ना कहीं वो जो खर्चों का ब्यौरा देंगे, आपको अंदर से ऐसी फीलिंग तो आ सकती है कि यार पत्ते ने खुद के हज़ार तो बचा ही लिए होंगे, कोई खर्चे फेक डाल दिए होंगे। हो सकता है कहीं उसने लेट्स से डेकोरेशन कराया, डेकोरेटर ने बिल दिया पचास हज़ार रुपये का, हो सकता है उसको चालीस ही पे किए हो, बिल पचास का मिल गया। पॉसिबल तो है कि उसने थोड़े पैसे बना लिए। हमने क्लब चालू किया। ये क्लब में हमारा सिंपल है कि भाई हर कोई कंट्रीब्यूट करता है और उससे क्लब फंक्शंस करता है, इवेंट्स करता है, स्पोर्ट्स इवेंट्स होती है। रिस्क है कि वो पैसे गबन ना कर ले खुद के लिए। तो कैसे करेगी इसको चेक? एक सिंपल सा तरीका, हम किसी एक निष्पक्ष व्यक्ति को बोल देते हैं कि यार तुम ये सारे खाते चेक कर लो। तो आप समझो कि अपन वही वाली पार्टी लेते हैं सिंपल, कौन सी, अपने पचास दोस्तों की हज़ार रुपये लिए, पचास हज़ार रुपये उसने खर्चे का ब्यौरा दे दिया। और लेट्स से हम सभी के टीचर, हमारे सर, हमारे प्रिय सार्थक सर, जिसको हम सभी पचास लोग जानते हैं और हमें विश्वास है उनके ऊपर, हमने बोला सर आप एक बार प्लीज़ खाते चेक कर लीजिए। उसने पूरे एक्सपेंस दिए, उसके सारे बिल्स, वाउचर्स, डॉक्यूमेंट सब दे दिए मुझे, मैंने चेक कर लिया। पाँच छः लोगों से मैंने कॉल करके भी पूछ लिया कि यार ये तुम्हारा बिल इतने का आया है, फाइनल सेटलमेंट कितने में हुआ। जैसे टेंट हाउस वाला है, अब टेंट हाउस वाले ने बिल लगाया दस हज़ार रुपये का, मुझे मालूम है टेंट हाउस वाले बिल जितने का देते उतना पैसा देना नहीं पड़ता है, देते समय उनको आठ हज़ार भी दो सेट कर लेते।
मैंने बोला यार कितने रुपए तुमको मिले, कैसे मिले, अच्छा पेटीएम से मिले, चलो उसको वेरीफाई करवा दो। ऐसे मैंने क्रॉस कर लिया और ये सब वेरीफाई करके मैंने बोला कि नहीं यार ये सारे खर्चे जितने दिए गए ये सब मैंने देखे, सब सही है। आप बताओ दोस्तों, जब मैं ये ओपिनियन दे रहा था तो वो जो दो बच्चे जिन्होंने खर्चा किया सारा, क्या उन दो बच्चों की इच्छा अनुसार मैंने ये ओपिनियन दिया है क्या? नहीं, मैंने निष्पक्ष रूप से दिया है। हो सकता है कि मुझे नियुक्त किया हो आप पचास में से कि नहीं दो लोगों ने, लेट्स से जिन्होंने खर्चा किया उन्हीं ने अपॉइंट कर दिया। उन्होंने बोला अरे सर कुछ कुछ जगह खर्चे ऐसे हुए हैं जहाँ पे ना थोड़ा बिल विल नहीं है, आप संभाल लेना, आप मत देखना। मैंने बोला हाँ चल ठीक है, जैसा तू बोलेगा वैसा कर दूंगा। अगर ऐसा है तो फिर ये audit नहीं है ही नहीं, audit ही नहीं है, क्योंकि क्या काम का है audit होने के लिए इसका क्या जरूरी है होना, इंडिपेंडेंट होना जरूरी। इसलिए डेफिनेशन में ही बोला है audit इंडिपेंडेंट एग्जामिनेशन है भैया। और इंडिपेंडेंट का मतलब मुझे नियुक्त करने वालों की इच्छा अनुसार मैं audit नहीं कर रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं, मैं उनकी इच्छाओं को पूरा करने के लिए audit नहीं कर रहा, मैं निष्पक्ष रूप से जैसा मुझे मेरा आईसीएआई बताता audit कैसे होना चाहिए वैसे audit कर। तो क्या कहा गया है यहाँ पे दोस्तों, excuse me, when the judgment of a person is not subordinate, यानी कि influenced by the wishes or the directions of another person who might have engaged him, it is an independent audit. तो आज रिलायंस में सपोज मुझे ऑडिटर अपॉइंट किया, ऑब्वियस सी बात है मुकेश भाई उसके मेजर ओनर हैं, उनकी सहमति के बिना मेरा अपॉइंटमेंट नहीं होता। और मुकेश भाई कल दिन मुझे बोले अरे सुनो जियो में कुछ चीज़ें चेक नहीं करना है आपको, और मैं बोल दूँ जी जी मुकेश भाई कोई दिक्कत नहीं है, तो इसका मतलब फिर ये audit नहीं हो रहा है। इनफैक्ट मेरी जिम्मेदारी है मुकेश भाई को कहना कि मुकेश भाई ऐसा नहीं होगा, चेक सारी चीज़ें होगी, जो भी होगी सब रिपोर्ट होगी, रिपोर्ट करने से पहले आपसे डिस्कस होगा, पर कुछ गलत है तो रिपोर्ट। मुकेश भाई बोलेंगे हाँ हम चेक कर रहे थे, हमें ऐसा ही व्यक्ति इंडिपेंडेंट, क्यों? क्योंकि हमें हमारे शेयर होल्डर का इंटरेस्ट प्रोटेक्ट, यही तो है रियल audit. तो याद रखो इंडिपेंडेंस की क्या डेफिनेशन है, judgments are not subordinate to the wishes of the person engaging him. बस काम की इतनी सी बात है, याद हो जाएगा। तो ऑडिटर क्या होना चाहिए? He should be independent of the entity under audit to form an opinion without any influence. हमें किसी की कोई जबरदस्ती नहीं है, निष्पक्ष रूप से हम opinion. Independence increases our ability to act objectively without any bias. Objectively मतलब विदाउट बायस। जैसे कि उदाहरण के तौर पे।
आप समझिए अपनी कंपनी है और अपनी वाइफ चार्टर्ड अकाउंटेंट है और अपन तो सीए कर रहे थे, बने नहीं, वो बन गई, उसने प्रैक्टिस शुरू कर दी, अपने बिजनेस शुरू कर दिया, अपना बिजनेस मस्त चल रहा है, वो आज भी किताबों में सर फोड़ रही है। हमने बोला एक काम कर, क्लाइंट व्लाइंट उसको ज़्यादा मिल नहीं रहे, हमने बोला तू हमारा ही audit कर दे। सबसे पहली बात बताओ, अगर आप उसे अपॉइंट करोगे तो क्या आपको लगता है वो ऑब्जेक्टिवली audit कर पाएगी? भले ही वो बोले सुनो तुम मुझे ऑडिटर अपॉइंट कर रहे हो, एक चीज़ का ख्याल रखना, audit करते समय हम ये नहीं देखेंगे कि हमारे हस्बैंड की कंपनी है, निष्पक्ष रूप से audit करेंगे। मैंने बोला वाह देवी वाह, बहुत बढ़िया, इनफैक्ट हमें तो पूरा विश्वास है तू और ज़्यादा audit करेगी, दूसरों में फिर भी छोड़ देती, हमारी गलती तो तू कभी नहीं छोड़ने वाली। तो उसने कहा मैं इंडिपेंडेंट करूँगी। पर क्या है, आईसीएआई कहता है दोस्तों कि जब रिलेशनशिप आ जाती है ना तो चांसेस बड़े ऐसे रहते हैं कि आपकी ऑब्जेक्टिविटी ना रहे। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने अपॉइंट कर दिया उसको ऑडिटर, वो audit कर रही थी और उसने देखा कि भैया मैंने कोई फॉरेन कंट्री से कुछ गुड्स बेचे, उसका पैसा मंगाया और उसमें आरबीआई के कोई नियम का पालन नहीं किया। अगर ऑडिटर ने नियम रिपोर्ट कर दिया तो सीधे जेल हो जाएगी मेरे को। ऐसे केस में वो हो सकता है थोड़ी सी पीछे हट जाए, बोले नहीं रहने दो यार, इनको जेल हो जाएगी। तो इसके लिए क्या बोला गया है कि आपको ये देखना है कि क्या आप ऑब्जेक्टिवली काम कर पाओगे बिना किसी बायस के। इसका मतलब आपको लगता है कि आप बायस्ड हो सकते हो तो फिर बेहतर है कि आप उस संस्थान का audit मत एक्सेप्ट करो। इसके पूरे नियम दिए गए हैं आईसीएआई के द्वारा, उनमें लिखा हुआ है कि अगर आपके रिलेटिव की कंपनी है तो आप उसका audit नहीं करोगे क्योंकि इंडिपेंडेंट नहीं रह पाओगे। जैसे एग्जाम्पल है, company owned manage by brother, एक कंपनी जहाँ पे आपके पास खुद के कंपनी के पास के शेयर्स हैं। आप सोचो, आप समझिए एक बात, मैं audit कर रहा हूँ इन्फोसिस का और मेरे पास ही इन्फोसिस के पाँच करोड़ के शेयर्स रखे हुए। अब आप सोचो मैं audit कर रहा हूँ और मुझे इन्फोसिस कंपनी में कोई गड़बड़ मिली, मैंने बोला बाप रे रिपोर्ट कर दी तो शेयर की प्राइस गिर जाएगी, मुझे भी लगेगा ना यार मत करो, अपना भी नुकसान हो जाएगा, या पहले अपन शेयर बेचते फिर करते। इसका मतलब आप निष्पक्ष रूप से काम नहीं कर रहे। तो इसके लिए कहा गया है कि इंडिपेंडेंस का मतलब क्या होता है, निष्पक्ष, ऑब्जेक्टिवली काम करना, बिना इन्फ्लुएंस के काम करना, हमारी इच्छा अनुसार, ना कि जिसने अपॉइंट किया उसकी इच्छा अनुसार काम। तो ये आपको इतने सारे पॉइंट ध्यान रखना। One two three four, fourth तो एग्जाम्पल है, दैट्स ओके। कोई डाउट है आपके किसी के भी तो पूछो। तो सर क्या रिलेटेड पार्टी इसको नहीं कर सकते अपॉइंट? नहीं, आगे आप देखोगे ऐसे बहुत सारे नियम हैं जो मना करते हैं। अगर आपकी कोई रिलेटिव कंपनी में डायरेक्टर है, आप उस कंपनी का audit नहीं कर सकते। आप खुद डायरेक्टर हो तो, तो भूल जाओ, आपके पास कंपनी के शेयर है, आप audit नहीं कर सकते कंपनी। आपके रिलेटिव के पास कंपनी के ज़्यादा शेयर्स है तो भी आप कंपनी का audit नहीं कर सकते। ऐसे सब नियम बना रखे हैं आईसीएआई ने या कंपनी लॉ ने या अलग अलग नियमों कानूनों में, सिर्फ इसलिए ताकि ऑडिटर निष्पक्ष रूप से कार्य कर सके, क्योंकि बहुत सारे सीएस की जगह उसकी किसी और को अपॉइंट कर देंगे ऐसा। चलिए।
Audit can be of an entity that is, ये अपन ने डिस्कस किया। ऐसा नहीं है कि जो लोग प्रॉफिट कमा रहे हैं सिर्फ उन्हीं का audit होना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप एक चीज समझो दोस्तों, एक चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन है, क्या उसका audit नहीं होना चाहिए? आपको पता है आपकी स्कूल कॉलेज चैरिटेबल है, उनका भी audit होना चाहिए। मंदिर है, ट्रस्ट है, उनके भी audit होना चाहिए। भाई आज आप समझिए, आप किसी चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन को लाखों करोड़ों की डोनेशन दे रहे हैं, आप नहीं चाहोगे कि उसका पैसा सही जगह यूज़ हो रहा है नहीं, ये रिपोर्ट हो। तो मतलब क्लियर है दोस्तों कि audit किसी भी संस्थान का हो सकता है जहां भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट बन रहे हैं। क्या सिर्फ कंपनी में ही audit कराना चाहिए क्या, क्योंकि वो सेपरेट लीगल एंटिटी है? क्यों ऐसा? एक बात बताओ, दो लोगों की पार्टनरशिप फर्म है, क्या उसका audit नहीं होना चाहिए? हो सकता है उसमें दस पार्टनर हो, वर्किंग दो, आठ स्लीपिंग हो। वो चाहेंगे भैया audit ओवर चेक करे कि भैया वर्किंग पार्टनर ने गलत खाते तो नहीं बना दिए, झूठ तो नहीं बोल रहे हमको, ऐसा तो नहीं है खर्चे खुद के कर रहे हैं पर्सनल और उसे बिजनेस एक्सपेंस दिखा रहे हैं और मजे से खुद अपने खर्चे वहां से करवा रहे हैं। ऑडिटर आए, चेक करे और बताए सही प्रॉफिट है या नहीं है, ताकि हमें हमारा शेयर सही मिल रहा है या नहीं। तो सर प्रोपराइटर क्यों audit कराएगा? हाँ, प्रोपराइटर भी audit करा सकता है, क्योंकि audit में फ्रॉड ही थोड़ी ना निकलते, एरर्स भी हो सकती है, एम्प्लॉय के फ्रॉड भी निकल सकते हैं। तो इसके लिए बोला है भाई देखो, कोई भी लीगल स्ट्रक्चर हो एंटिटी का, प्रोपराइटरशिप कंसर्न यानी एक इंडिविजुअल अपने नाम से कोई काम कर रहे हैं, partnership, limited liability partnership, private company, public company, society, trust, government entity, किसी का भी audit हो सकता है। आपको मालूम है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का भी audit होता है। क्या बात कर रहे हो? हाँ, सी एंड ए जी करता है। छोटा बड़ा बहुत बड़ा कुछ भी, बिजनेस हो Non-profit हो, किसी का भी audit हो सकता है। ये सब के ऊपर क्वेश्चन आते हैं एग्जाम। क्या बात कर रहे हो? हाँ, एमसीक्यू भी आ सकते हैं और दो दो मार्क के क्वेश्चन आते हैं। अभी थोड़ा पढ़ ले, फिर अपन जब क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे तो आपको आइडिया लगे। बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है, मस्त चल रहा है, कोई प्रॉब्लम। किसी ने एक सवाल पूछा है, देखते हैं। <clears throat> लेट्स सी द सवाल। सर जैसे आपने कहा कि शायद अपन ने आरबीआई की किसी गाइडलाइन का पालन नहीं किया, तो क्या हमें हर गाइडलाइन पता होना ज़रूरी होगी? अरे वाह बेटा, बहुत अच्छा सवाल पूछा, वेरी गुड। क्या ऑडिटर सर्वगुण संपन्न, सारे ज्ञान का धारी, केवल ज्ञानी, श्री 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 एक हजार आठ चार्टेड अकाउंटेंट होना चाहिए? तो CA Final में आप ये पढ़ोगे, आपके इंटर में कोर्स में नहीं है, एक स्टैंडर्ड बनाया गया है दो सौ पचास नंबर का। आपको याद हो पहले लेक्चर आप देखोगे तो उसमें मैंने एक एग्जाम्पल लिया था छोटू का, कि हम एक कंपनी में audit करने गए, वहाँ चाइल्ड लेबर हो रहा था।
अब हो सकता है ऑडिटर को पता ही नहीं हो चाइल्ड लेबर क्या होता है, क्या पता हो। तो सवाल ये उठता है कि यार ऐसे कई सारे कानून हैं जिनका उल्लंघन हो सकता है, पर क्या ऑडिटर को सबकी जानकारी होना चाहिए? नहीं, ऐसा डिफाइंड है कि ऑडिटर को उन कानूनों का पालन चेक करना है जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट को सीधी तरह से अफेक्ट, जैसे कि इनकम टैक्स, जैसे कि जीएसटी, जैसे कि पीएफ ईएसआई जो एम्प्लॉय की तनख्वाह और इसलिए आपके सैलरी के खर्चे को अफेक्ट करता है। जैसे कंपनीज एक्ट में आपको पता होगा शेड्यूल थ्री होता है जिसमें बैलेंस शीट पीएनएल का फॉर्मेट होता है, तो कंपनीज एक्ट के शेड्यूल थ्री का आपको ज्ञान होना चाहिए क्योंकि उससे बैलेंस शीट बनती है। पर एनवायरमेंटल लॉज, प्रदूषण के नियम, आरबीआई के कोई ऐसे नियम जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड डायरेक्ट नहीं है, दूसरे नॉर्म से रिलेटेड है, उनका ज्ञान नहीं भी होगा तो। पर ये इतना आसान नहीं है, विस्तार में इसके ऊपर स्टैंडर्ड। तो बहुत अच्छा सवाल पूछा यश तुमने। तो इसके लिए एक चीज समझो, ये जितने तुम्हारे सवाल ऐसे पैदा होंगे ना कि जैसे इंडिपेंडेंस पे सवाल आ सकता था तुम्हारे मन में कि सर मेरे ना रिलेटिव की कंपनी नहीं है, मेरे फ्रेंड की कंपनी है, तो क्या मैं audit एक्सेप्ट कर सकता हूँ? सर हमारी रिलेटिव मतलब वो जो कंपनी जिसने हमें ऑडिटर अपॉइंट किया है ना, वो हमारी फियांसी की अभी शादी नहीं हुई है, या सर हम लिव इन में हैं उसके साथ, पर अभी लीगली हमने कोई ऐसे शादी नहीं की, कर सकते हैं? मन में ऐसे बहुत सारे सवाल आ सकते हैं, कुछ तुम पूछ नहीं रहे हो लिहाज करके। तो ये सबके ऊपर इंस्टीट्यूट के नियम है, सीए इंस्टीट्यूट ने सारी चीजों पे गाइडलाइन दे रखी। क्या बात कर रहे हो? हाँ, तो ऐसा नहीं ये पढ़ लिया तो खत्म हो गया, ये तो सिर्फ डेफिनेशन है बेटा, अभी तो शुरुआत हो रही है, इसके बाद ऊपर इसके ऊपर सब पे बहुत सारे डिस्कशन। चैप्टर इलेवन में बात की गई है इंडिपेंडेंस, एथिक्स, इन सब की। फाइनल में जाओगे तो और ज्यादा विस्तार में डिस्कस। ऐसा आया समझ में आया? आगे बढ़ो। तो किसी भी संस्थान का हो सकता है। बहुत बढ़िया चल रहा है सर। आगे उद्देश्य क्या है audit का? ऑडिटर बेटा ओपिनियन देता है। कृपा करके ध्यान रखना, ऑडिटर का उद्देश्य फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना नहीं है। यानी प्रोसेस क्या होता है देखिए, <clears throat> बार बार मैनेजमेंट शब्द आपके सामने आएगा। मैनेजमेंट का मतलब ऑडिटर के पर्सपेक्टिव में, in our subject of audit, management का मतलब क्या है? It simply means authorities who are responsible for preparing and publishing, presenting बोलते हैं, financial state, and also managing the affairs of the company. जो बिजनेस चला रहे हैं और मोर इम्पोर्टेंटली जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने के लिए जिम्मेदार। तो कभी भी ऐसा नहीं हो सकता कि अपन ऑडिटर को बोले कि सुन तू चेक करेगा बताएगा गलत है, इससे अच्छा तू ही बना दे, तू ही बना दे। ये तो वैसी बात हो गई कि भैया आईसीएआई ने बोला तुम एग्जाम दो और अगर तुमने एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर किए तो तुम पास, हमने बोला ऐसा है तो तुम ही दे दो, किताब भी तुम दे रहे हो, मॉक टेस्ट भी तुम दे रहे हो, आजकल तो लेक्चर्स भी देता है इंस्टीट्यूट, सभी दे रहे हो तो पेपर भी तुम ही दे दो। तो बोले भैया कुछ जिम्मेदारियां तो कुछ की है। तो हमारा काम क्या है? हमारा काम बही खाते बनाना नहीं है, हमारा काम है चेक करना इंडिपेंडेंट। कई बार ऐसा भी होता है कुछ कंपनी चार्टर्ड अकाउंटेंट को अपॉइंट करती है अकाउंट बनाने के लिए, उस केस में भी ऑडिटर अलग से अपॉइंट करना पड़ेगा जो आके चेक करेगा। क्यों? क्योंकि हम चाहेंगे कि एक इंडिपेंडेंट व्यक्ति चेक करके बताए, सबसे चेक होना चाहिए ना भाई। पेपर आप दे दो और आप बोलो मैं खुद ही चेक कर दूं, नहीं, इंस्टीट्यूट चेक कराएगा। हमने बोला अरे हम पेपर देके हम खुद चेक करके दे देते, इंस्टीट्यूट बोलेगा नहीं हम एक स्वतंत्र आदमी से चेक करवाएंगे। <clears throat> वन सेकेंड। तो सिस्टम ऐसा है कि पहले फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनते हैं पूरे, फिर आपको दिए जाते हैं, फिर आप उन फाइनेंशियल स्टेटमेंट को चेक करते हो रिकॉर्ड से, और फिर आप अपने ओपिनियन बनाते हो, और ओपिनियन बनती है एक रिपोर्ट के फॉर्म में। रिपोर्ट बहुत लंबी चौड़ी होती है, उसमें मेन मुद्दे की बात यह आती है कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में बताया गया है बैलेंस शीट में, पी एंड एल में, कैश फ्लो में, नोट्स में, वो सही है या, और अगर कुछ गलत है तो ऑडिटर बता देता है। Simple. So the purpose of audit is to express an opinion on the financial statement. Sorry. <clears throat> So preparation, presentation of financial statement is responsibility of management. Auditor will only express an opinion on financial statement by means of a written audit. तो अब समय आ गया है कि मैं आपको एक audit रिपोर्ट दिखाऊं और एक फाइनेंशियल स्टेटमेंट। चलिए, आपने इस कंपनी का नाम भी सुना होगा और इसकी सेवाओं का शायद प्रयोग भी।
इसने लिस्टिंग करा ली, जनता का पैसा अब इसके पास। जोमैटो 2022-23 के फाइनेंशियल स्टेटमेंट देखते हैं अपन इसके। एनुअल रिपोर्ट क्या होती है? तो क्या होता है दोस्तों, कंपनीज में ऐसी एक रिक्वायरमेंट होती है कि आपको साल में एक बार मीटिंग करना होती है, कंपनी लॉ में पढ़ा होगा आपने कभी तो। क्यों करना होती है, उसके कई सारे उद्देश्य होते हैं, जिसमें सबसे बड़ा एक उद्देश्य होता है कि भाई देखो कंपनी में पैसा लगा है शेयर होल्डर्स का, लेकिन कंपनी के ऑपरेशन मैनेज कर रहे हैं कौन? डायरेक्टर्स। डायरेक्टर्स है मैनेजमेंट, शेयर होल्डर है ओनर्स। जैसे कि जोमैटो में कई लोगों ने अपने पैसे लगाए सोच के कि कंपनी आगे बढ़ा काम करेगी और उससे हमारे पैसे की वैल्यू बढ़ेगी, शेयर की वैल्यू बढ़ेगी। तो ये लोगों ने कामकाज नहीं संभाला, इन्होंने कामकाज दे दिया लोगों को और बोला कि तुम कंपनी चलाओ और साल में एक बार हमें कृपा करके कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट पूरे बनाना, उसका एक इंडिपेंडेंट सीए एक्सपर्ट आदमी से audit कराना और हमें वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑडिटर की रिपोर्ट के साथ एक बार तो साल में बुलाना एनुअल जनरल मीटिंग में और दिखाना। पहले ही भेज देना हमारे पास एक कॉपी, और इसमें हमें अगर कोई डाउट होंगे तो हम तुमसे सवाल भी पूछ सकते हैं। अब जब मैं फाइनेंशियल स्टेटमेंट भेज रहा हूँ शेयर होल्डर को, उसके साथ मुझे audit रिपोर्ट भी भेजनी है, तो हम ये भी चाहते हैं कि यार इसके साथ एक, एक थोड़ी सी कमेंट्री, एक थोड़ी सी रिपोर्ट डायरेक्टर की तरफ से भी आ जाए। यानी डायरेक्टर थोड़ा ये भी बता दे कि भाई डायरेक्टर के हिसाब से ये साल कैसा रहा, बिजनेस कैसा रहा, कैसा काम हुआ, तो एक ऊपर डायरेक्टर की रिपोर्ट भी। तो ये दो तीन चीज़ें प्लस आपको और भी कुछ लगती है काम की चीज़ें, तो ये सब मिला जुला के एक रिपोर्ट बनती है एनुअल रिपोर्ट। हमें एनुअल रिपोर्ट नहीं पढ़ना, हमारे सिलेबस में नहीं है। हमें सिर्फ क्या पढ़ना है, audit रिपोर्ट, जो किस पे बन रही है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो मैं आपको वो दिखाऊं। तो हम आ जाते हैं सिर्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट वाले मुद्दे। एडवांस अकाउंट्स में आपने देखा होगा कि अगर आपकी सब्सिडरी या जेवी या एसोसिएट है तो आपको फाइनेंशियल स्टेटमेंट दो बनाना है, एक खुद के जिसमें आपने जो सब्सिडरी के शेयर खरीदे उसको सिर्फ इन्वेस्टमेंट इन सब्सिडरी दिखाना है, और एक ग्रुप के कंबाइन करके जिसे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट। तो आप देखेंगे इनके दो फाइनेंशियल स्टेटमेंट, दोनों की अलग अलग audit रिपोर्ट।
Standalone audit report 252 page पे, standalone financial statement 264 page. Financial statement तो आप समझते ही हो, बैलेंस शीट। तो ये आपकी स्टैंड अलोन बैलेंस शीट है 31 मार्च 2023 की। और ये जो बैलेंस शीट का फॉर्मेट है, ये आपको जो आप लोग फॉर्मेट इंटर में देखते हो उससे अलग है। आपके फॉर्मेट में पहले क्या आता है, अपन जो फॉर्मेट बनाते हैं उसमें पहले आता है इक्विटी एंड लाइबिलिटी। यहाँ पे पहले असेट्स आता है क्योंकि ये लोग इंड एएस से बनाते हैं, इंटर में अपन एएस पढ़ते हैं, एएस के और इंड एएस के फॉर्मेट अलग अलग है, ठीक है, जो भी है। इन्होंने बताया भाई इन मिलियंस हमने बनाई है बैलेंस शीट और ये हमारी बैलेंस शीट। आप देखेंगे इस बैलेंस शीट में ये for in behalf of board of directors, यानी इसका मतलब कौन है, ये मैनेजमेंट है। मैनेजमेंट में कौन लोग आते हैं, कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर, तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, इन लोगों ने साइन किए, सीएफओ कंपनी का, कंपनी सेक्रेटरी, इन सब। और आप देखो इसमें ऑडिटर की भी साइन है। As per our report on even date attached, ये ऑडिटर है, डेलॉइट साम सुना होगा आपने, सीए फर्म, इसका फर्म का रजिस्ट्रेशन नंबर सीए फर्म है, ये इसके पार्टनर है जिसने। तो इसका मतलब कि ये बैलेंस शीट का हमने audit किया है, पर हमारी audit रिपोर्ट आप देख लीजिए साथ में अटैच की। तो कहाँ है भाई audit रिपोर्ट, बताइए जरा, हम भी तो देखें ऑडिटर ने क्या रिपोर्ट बनाई है। अरे आ जाओ, अभी दिखाते थे। तो जोमैटो की audit रिपोर्ट आपको देखने को मिलेगी। आइए देखो, हेडिंग ही दी हुई है इंडिपेंडेंट ऑडिटर्स रिपोर्ट, क्योंकि हम इंडिपेंडेंट थे, स्वतंत्र थे। और इस रिपोर्ट में हम ओपिनियन देते हैं। ओपिनियन पैराग्राफ में ये एक इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ है, ये पूरा तुम्हारे सिलेबस में है। फाइनल में तुम इतना पढ़ लोगे कि ये इतनी बड़ी रिपोर्ट तुम खुद बना पाओगे। ये audit रिपोर्ट चल रही इतनी बड़ी सर, हाँ ये भी चल रही, अभी भी चल रही, हाँ ये यहाँ ख़त्म हुई है रिपोर्ट 263 पेज पे, शुरू कहाँ हुई थी देख लो। ये पूरी रिपोर्ट सीए तो बनाता है, बाप रे, ये पूरी बना पाओगे तुम फाइनल में आते आते। इंटर में भी तुम काफ़ी कुछ समझ जाओगे इसका। तो ये तो इंट्रोडक्शन है, शुरू में दिया हुआ है कि भैया इस कंपनी के इस साल के ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैंने audit किए। रिपोर्ट में खास तौर पे क्या लिखते हैं, ऐसे शुरुआत ऐसे की जाती है, in our opinion and to the best of our information and explanation given to us.
आगे जो बोला है वो ठीक है। क्या लिखा है इन्होंने? The standalone financial statement give information required by the Companies Act. तो क्योंकि जोमेटो एक कंपनी है और इसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कैसे बनाना है ये दो जगह बताए गए, एक कंपनीज एक्ट में और एक अकाउंटिंग स्टैंडर्ड इंडिया में। इन्होंने बोला है कि as per Companies Act in the manner so required and gives a true and fair view in conformity with Indian accounting standards and other accounting principle generally accepted in India. मुद्दे की बात इसमें बेसिकली इन्होंने क्या दिया है कि स्टैंडअलोन फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये एक फ्रेज यूज किया जाता है audit में, ट्रू एंड फेयर व्यू देते हैं। ये इसने दे दिया, इसका मतलब अब आप समझ जाइए कि जो जोमेटो के फाइनेंशियल स्टेटमेंट है वो ऑडिटर के हिसाब से सही है। इसमें हाँ, अगर कभी ऑडिटर को लगता है कि ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही नहीं है तो ऑडिटर मैनेजमेंट को बोलेगा भैया सुनो तुम्हारे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में गड़बड़ है। मैनेजमेंट बोलेगा कि क्या गड़बड़ है, हमने बताया, मैनेजमेंट को लगा ठीक है तो वो ठीक कर देगा, और ठीक करके फिर हमको बताया, हम भी संतुष्ट हो गए तो भी हम रिपोर्ट ऐसी दे देंगे कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है। यानी हम कोई ऐसे वो रिपोर्टर नहीं है न्यूज़ इंडिया टुडे के, आज तक के, रिपब्लिक टीवी के, जिस कंपनी का हमने audit किया उसमें गलती मिली तो हमने मालूम पड़ा कि Instagram पे रील डाल दी, देखिए इस कंपनी में हो रहा है फ्रॉड और हमने किया है सबसे पहले डिटेक्ट। अपन को ऐसा नहीं करना है, मैनेजमेंट को बताओ, मैनेजमेंट वाला अच्छा गलती हो गई सही कर देते, सही कर दे, कोई दिक्कत नहीं, ये कहानी मत बताना गलती थी हमने सही किया, कोई जरूरत नहीं। नहीं करे सही तो आपको रिपोर्ट में लिखना पड़ता है, ऐसी भी रिपोर्ट अपन देखेंगे और उसमें बोलना पड़ेगा आपको भैया फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही नहीं है या फाइनेंशियल स्टेटमेंट सही है एक्सेप्ट उसमें ये दो चीज़ें तीन चीज़ें सही नहीं है। तो ऐसे आपको ओपिनियन कायम करना है, अपनी राय कायम करना। तो audit का उद्देश्य क्या होता है? ओपिनियन कायम करना। किसके ऊपर? फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर। फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाने की जिम्मेदारी किसकी है? वो मैनेजमेंट की। हमारा काम सिर्फ क्या है? ओपिनियन देना। तो बैलेंस शीट जो दे अपन ने साइन करी वो सिर्फ क्यों साइन करी कि इस बैलेंस शीट पर हमारी रिपोर्ट पढ़ लो। और मैनेजमेंट ने क्यों साइन करी? क्योंकि उसी ने बैलेंस शीट बनाई है और हमने बैलेंस शीट बनाई नहीं, हमने सिर्फ उसे चेक की। तो चेक करते समय ऑडिटर क्या क्या चीजें चेक करता है। An auditor to check financial statement are not misleading for anybody. इसके लिए वो इन चीजों को इंश्योर करता है। सबसे पहले जब वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट चेक करेगा तो वो क्या चेक करेगा कि क्या खाते जो बनाए गए हैं they are made as per entries in the books of account. आ रहा भाई समझ में आ रहा है, चल रहा है बढ़िया, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई टेंशन तो नहीं, कोई लोड तो नहीं, कुछ पूछना तो नहीं है, कुछ भी पूछना है तो पूछो बच्चों।
तो सबसे पहले हम पूछेंगे कि भैया जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट तुमने बनाया है वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अनुसार है या नहीं। क्या मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट्स के अनुसार? आ जाओ जोमेटो के फाइनेंशियल स्टेटमेंट खोल डालते हैं। तो मैं आपके सामने, चलो जोमेटो की बात हुई है तो अब अपन ऐसे थोड़ी चर्चा करते हैं, डिस्कशन करते हैं। मैंने जोमेटो का प्रॉफिट एंड लॉस खोल दिया है, आप ऑडिटर हो, जोमेटो ने आपको ये पी एंड एल बना के दिया है जिसका अब आप क्या करने वाले हो, audit करना। सबसे पहले आपने देखा, चलो रेवेन्यू से शुरू करते हैं। आपने देखा 47,000 मिलियंस का रेवेन्यू है, यानी 4,707 करोड़ का रेवेन्यू, 4,700 करोड़ का कंपनी का रेवेन्यू। ओ तेरी, आप इसको चेक कर रहे हो एज एन ऑडिटर, वेरीफाई कर रहे हो सही है या नहीं है। इसमें नोट दिया गया नोट 20, जिसमें इसके बारे में कुछ ब्रेकअप दिया हुआ होगा। देखते हैं भाई नोट 20 मिल जाए तो क्या है उसमें, मिलेगा क्यों नहीं, बिल्कुल मिलेगा, ब्रेकअप दिया हुआ होगा और कुछ। तो ये देखिए 4,700 करोड़ का आपका जो रेवेन्यू है इसका ब्रेकअप है। सर्विस रेवेन्यू 46,000 मिलियन यानी 4,600, यानी अगर आप देखोगे तो मेजर रेवेन्यू तो हमारा का है सर्विस रेवेन्यू, बाकी सब कुछ खा। अब ये सर्विस रेवेन्यू कहाँ से आया तो इस पे नोट 34, चलो नोट 34 देख लेते हैं। ये पूरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना बनाया मिला है तुमको, तुमने कुछ नहीं बनाया। अपन नोट 34 पे जा रहे हैं भाई। इसमें कुछ रिलेटेड पार्टी डिस्क्लोजर्स दिए गए हैं और इसमें कुछ बताया हुआ है कि भैया ये रेवेन्यू में कुछ रेवेन्यू रिलेटेड पार्टी से रिलेटेड होगा। चलो अभी अपने को पूरा audit करने नहीं बैठ जाए, ये रही नहीं। ये देखो इतने पन्ने के रिलेटेड पार्टी डिस्क्लोजर है कि ये रिलेटेड पार्टीज के साथ हमारा ट्रांजैक्शन। तो इसमें सेल्स से रिलेटेड भी इंफॉर्मेशन होगी। अब अपन तो आते रेवेन्यू पे। अब आप बताओ रेवेन्यू आप चेक करोगे तो अब आपने किस चीज़ पे फोकस करना है, आपका क्या डर है, आपका क्या रिस्क है, आपने क्या चेक करना है, व्हाट इज दैट मैटर।
तो आप चेक कर रहे हो कि यार ये रेवेन्यू 4649.5 करोड़ का सही है या नहीं है। <clears throat> इसे वेरीफाई करोगे आप। इसके लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले ये तो बैलेंस शीट है, इनके खाते बनते होंगे, समझते हो, टैली सुना होगा तुमने, ऐसा कोई अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होगा जिसमें आप जाके चेक कर सकते हो कि किस दिन कितना रेवेन्यू कमाया, किस कस्टमर से कितना रेवेन्यू आया, पूरी डिटेल आपको वहाँ पर मिलेगी। तो सबसे पहले आप ये 46495 को किससे क्रॉस चेक करोगे, फर्स्ट बुक्स ऑफ अकाउंट, जिसका मतलब है बेसिकली आप इससे रिलेटेड इसके लेजर देखोगे, जर्नल्स देखोगे और वेरीफाई करोगे कि भैया वहाँ से ये अमाउंट सही आ रहा है या नहीं आ रहा है। अब मुझे सीधी सी एक बात बताओ, रेवेन्यू फोर थाउजेंड चार सात सौ करोड़ दिया है, तुमने देख लिया टैली सपोज ये यूज़ कर रहे हैं, टैली में इतने का आपको लेजर दिखा और पूरा टोटल बराबर आ रहा है, तो क्या तुम मान लोगे सही है? नहीं। फिर तुम चेक करोगे कि जो सेल्स बुक करी है उसके पीछे कोई डॉक्यूमेंट होगा, कोई रिकॉर्ड होगा जिससे इसको क्रॉस चेक करोगे। तो फिर आप एंट्री जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स में की गई है उसको किससे चेक करोगे, whether they are supported by sufficient and appropriate evidence. तो बुक्स में लेजर में एंट्री करी गई है, इसका मतलब बुक्स ऑफ अकाउंट मतलब आपने लेजर चेक किया, जर्नल चेक करी, उसके बाद वो लेजर और जर्नल के पीछे क्या होंगे, आपके वाउचर्स होंगे, जिससे कि आप ये एस्टैब्लिश कर पाओगे कि हाँ ये रेवेन्यू तो मे भी आपकी आपकी सेल्स के वाउचर होंगे। खर्चों में ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, जैसे एम्प्लॉय की सैलरी है तो सैलरी आप क्रॉस चेक करोगे तो देखा बुक्स में इतनी सैलरी है, तो फिर आप देखोगे ये सैलरी पे करी तो उनके बैंक के खाते में गई होगी, हो सकता है कोई सैलरी स्लिप उनसे साइन करवाई हो तो उससे क्रॉस चेक करें। अब इसमें ऐसा भी हो सकता है कि कोई चीज़ ओमिट कर दी गई हो, तो चेक करते समय ख्याल रखना इस चीज़ का कि ऐसा तो नहीं है कि कंपनी ने कोई चीज़ स्किप कर दी, ओमिट कर दी, गायब कर दी। हो सकता है टैक्स बचाने के चक्कर में कुछ रेवेन्यू बुक नहीं किया हो, सकता है थर्टी फर्स्ट मार्च का रेवेन्यू बुक करने से रह गया हो, वो भी चेक करना है आपको। साथ ही साथ में ये देखना है कि इन्फॉर्मेशन एकदम क्लियर और अनएम्बिगुअस, इसका मतलब क्या है, एकदम साफ साफ प्रेजेंट किया गया है। जैसे कि जोमेटो के फाइनेंशियल स्टेटमेंट आप देख रहे हो, एकदम साफ सुथरे बनाए, कोई ऐसा हैंकी पैंकी कुछ भी नहीं है कि देख के ऐसा कुछ समझ नहीं आ रहा, एकदम clear. Stand alone consolidated, stand alone के अंतर्गत balance sheet P and L, P and L में रेवेन्यू, रेवेन्यू के अंतर्गत सारे रेवेन्यू के अच्छे से बाइफर्केशन, तो एकदम क्लियर है। क्लासिफिकेशन सही है खातों का, डिस्क्रिप्शन सही है, डिस्क्लोजर सही है। और सही का मतलब क्या है, सब कुछ एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड। तो वापस से जाते हैं अपन जोमेटो के फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, क्लासिफिकेशन में लेट्स से, डिस्क्लोजर में लेट्स से, बैलेंस शीट में, पी एंड एल में ले जाता हूँ।
तो आप देखिए non current assets, current assets, भैया देखिए इन्वेंट्री सही है, इन्वेंट्री करंट में आ रही है। Property plant equipment non current में आना चाहिए, सही आ रहा है। राइट ऑफ यूज यानी लीज एसेट होते हैं। तो ये क्लासिफिकेशन है कि भैया सही तरह से क्लासीफाई किया है या नहीं, प्रेजेंट किया है या नहीं। डिस्क्राइब डिस्क्लोजर, जो रिलेटेड पार्टी के डिस्क्लोजर है वो सही है या नहीं, ये चेक किया आपने। ओवरऑल स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट क्या ट्रू एंड फेयर पिक्चर जो एक्चुअल में हुआ है उसका देखिए। और आप मुझे बताओ जब ऐसी रिपोर्ट बनेगी और यूजर पढ़ेंगे तो उसे क्या होएगा, एक आश्वासन मिलेगा, ठंडक, चलो मान सकते हैं क्या इन्होंने जो बताया वो सही है, यानी कि जोमेटो के फाइनेंशियल स्टेटमेंट विश्वसनीय। तो अश्योरेंस का मतलब क्या है? कॉन्फिडेंस, विश्वास, किसका? Of users of financial statement. जो यूजर्स है तो इनकम टैक्स के पास जाएंगे, बोलेंगे चलो audit हुआ है मतलब सही। हो सकता है गड़बड़ निकले, अपन उस पर आएंगे अभी आगे। शेयर होल्डर के पास गए, बोले audit हुआ है तो चलो सही हो। इससे यूजर का कॉन्फिडेंस बढ़ता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट की क्रेडिबिलिटी बढ़ती है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में ऑडिटर को चेक करना है तो वो क्या चेक करेगा, तो ये आपके स्टेप्स है। सबसे पहले उसे क्या देखना है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो भी चीज़ें आ रही है वो क्या होना चाहिए, as per books, supported by sufficient appropriate evidences. Sufficient appropriate का मतलब क्या होता है, सब आगे डिटेल में और आएगा। एंड देन कुछ उसमें ओमिट नहीं हुआ है, क्लियरली प्रेजेंटेड है, प्रॉपर क्लासिफिकेशन, डिस्क्लोजर, डिस्क्रिप्शन, ये सब ढंग से दिए गए हैं। ऐसे कई कंपनियां क्या करती है, बदमाशी करती है कंफ्यूज करने की। सेल्स शब्द को कुछ इस तरह से बता दिया कि भाई क्लियर नहीं हो रहा है। जैसे जोमेटो ने साफ साफ बताया भैया sales from service, sales from sale of goods, platform fees, royalty fees, ये सब हमको मिलती है, सब प्रॉपर बता दिया, प्रॉपर चाहिए, डिस्क्लोज्ड है एज पर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड, क्योंकि वही बताते हैं कि क्या करोगे तो प्रॉपर माना जाएगा, और overall true and fair view आ रहा है। ये होने से हम audit कर पाए। तो इंस्टीट्यूट बोलता है कि यार audit करने के लिए, समझने के लिए, बोलने के लिए कि यार audit हुआ है, सही से हुआ है, एक ऑडिटर के पास कई सारी चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए।
तो रिलेशनशिप विद अदर डिसिप्लिन का मतलब है auditing requires sound understanding of, an auditor should have good understanding of accounting. तो ऑब्वियस सी बात है, उस पर तो एक्सपर्टीज होना चाहिए कि आपसे बेहतर अकाउंटिंग कोई नहीं जानता, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का पूरा नॉलेज होना चाहिए, तो इसमें तो आपकी एक्सपर्टीज चाहिए। पर आपको लॉ का भी ज्ञान होना। अरे सर लॉ मतलब सारे नहीं, एटलीस्ट वो लॉ जो बिजनेस लॉज, टैक्सेशन लॉज हैं, जो डायरेक्टली बिजनेस को, तो पूरा ज्ञान नहीं होगा, you will not be an expert, but you should have good knowledge of at least ones which are affecting practice. In fact क्या हमें इकोनॉमिक्स का भी ज्ञान होना चाहिए? आप देखिए दोस्तों, ऐसे आपके सामने एक सवाल रख रहा हूं, जवाब के लिए रुका हूं, आप बताना। जोमैटो के पी एंड एल में आप देखो 2022 में कंपनी ने ऑलमोस्ट 1100 करोड़ का लॉस किया और फाइनेंशियल ईयर 23 में कंपनी ने 1100 करोड़ के लॉस से 11 करोड़ के प्रॉफिट में कन्वर्ट। अभी आपने बैलेंस शीट पी एंड एल बस देखी, अब audit शुरू करोगे, आपने देखा ओ माय गॉड कितना बड़ा चेंज है। अच्छा सेल्स कंपनी की बेहतर हुई है, no doubt about it, but ऐसा नहीं है कि दो पाँच दस गुना बन गई। फिर आप देखो 1100 करोड़ के लॉस से 11 करोड़ का प्रॉफिट। आपकी जनरल नॉलेज अंडरस्टैंडिंग, अगर आपने जोमैटो वगैरह यूज़ किया है ऑफ लेट, क्या लगता है आपको? मैं नहीं बोल रहा इसके बेसिस पे आप ओपिनियन दे देना सब सही है नहीं, but prima facie first look में क्या लगता है, क्या ये विश्वसनीय लग रहा है या कोई बड़ी गड़बड़? तो अगर आपको मार्केट की, इकोनॉमिक्स की, यानी इकोनॉमी मतलब आपका ओवरऑल इकोनॉमिक एनवायरनमेंट की समझ होगी, शायद आप बोल सकते हो with your study of market, with your study of the whole economy, शायद हो सकता है। क्यों? क्योंकि हमने देखा है एक्चुअल में कि जोमैटो ने वाकई पहले बहुत डिस्काउंटिंग होती थी शुरुआती दौर में, पर अब हर कोई यूज़ करना शुरू कर चुका है तो डिस्काउंटिंग कम हो गई। फ्री में चीज़ें देना, डिस्काउंट कूपन देना कम हो गया। सेलर्स की भी आज की तारीख में सच आपत्ति है एक तरह से, सेलर्स को भी एक तरह से क्या है आदत लग गई है कि उनको बहुत सेल आती है जोमैटो से, तो वो लोग भी अब कमीशन देने को तैयार हो गए। कंपटीशन भी कम हो गया है, क्यों? क्योंकि अब दो ही प्लेयर बचे, उबर ईट्स वगैरह थे वो सब खरीद लिए गए, स्विगी और जोमैटो, जिसमें जोमैटो की मार्केट लीडरशिप है। तो ये सब देख के आपको लगेगा कि शायद हो सकता है, यानी ऐसा एकदम से गड़बड़ नहीं। तो क्या मैं बोल ये रहा हूँ तो आप सोचो कोविड वाले साल में होटल इंडस्ट्री है और कोई होटल का audit कर रहे हो और सेल्स बढ़ गई, तो आपको डाउट होएगा कि यार ये कोविड वाले साल में सेल कैसे बढ़ गई।
इसलिए कहा गया है कि आपको इकोनॉमिक्स का भी नॉलेज होना चाहिए। जिस एनवायरनमेंट में बिजनेस ऑपरेट कर रहा है उस एनवायरनमेंट का नॉलेज इज इकोनॉमिक्स का। आपको बिहेवियरल साइंस यानी कि एचआर भी अच्छा होना चाहिए, ह्यूमन से डील करने की आपकी एक तरीके होना चाहिए, क्योंकि ऑडिटर को आए दिन मैनेजमेंट से इंक्वायरी करना होगी, डेटा मांगना पड़ेगा। तो अगर आपकी अच्छी इंटरपर्सनल बिहेवियरल स्किल्स नहीं है, लोगों से बात करने की अगर आपकी कला नहीं है, तो आपको डेटा नहीं मिलेगा, आप ढंग से काम नहीं कर पाओगे। तो अच्छे ऑडिटर बनने के लिए एचआर भी सीखो, आपके पास अच्छा स्टैटिस्टिक्स और मैथमेटिक्स का नॉलेज। स्टैटिस्टिक्स का प्रयोग एनालिसिस में आता है। आप सोचो दोस्तों, बड़ी-बड़ी कंपनियों में, अब रिलायंस जैसी कंपनी है जहाँ पे रोज के लाखों करोड़ों ट्रांजैक्शन होते होंगे, तो audit करने के लिए क्या करते हो आप? आप ट्रेंड्स पढ़ते हो यार, देखते हैं अपन की सेल्स कैसी जा रही है, एक्सपेंस कैसे हो रहे हैं, उससे आइडेंटिफाई करते हो कि यहाँ चेक करता हूँ, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो चेक होगा ही नहीं, यहाँ चेक करूँगा तो गड़बड़ नहीं। ये आप कब कर पाओगे? जब आपके पास स्टैटिस्टिक्स का अच्छा ज्ञान है तो आप अच्छी सैम्पलिंग कर पाओगे। तो स्टैटिस्टिक्स बहुत जगह आपको सैम्पलिंग में मदद करेगा। मैथमेटिक्स आपको किसमें मदद करेगा? कई जगह इन्वेंट्री चेक वगैरह मैथ्स लगता है, जिन लोगों ने ग्यारहवीं बारहवीं में मैथ्स पढ़ा हो, मेंसुरेशन वगैरह अगर आपने पढ़ा हो तो क्या होता है दोस्तों, जैसे आपको जब कोई, अभी सोचो आप audit कर रहे हो एक पेट्रोल पंप, थर्टी फर्स्ट मार्च पे उसने अपनी इन्वेंट्री में दिखा रखा है कि भैया मेरी पचास लाख की इन्वेंट्री। हमने पूछा है पचास लाख की इन्वेंट्री क्या है, तो उसने कहा फिफ्टी थाउजेंड लीटर हमारे यहाँ पर पेट्रोल रखा हुआ था, सौ रुपये के हिसाब से पचास लाख। मैं थर्टी फर्स्ट मार्च को ही वो स्टॉक वेरीफाई करने गया, मैंने बोला कहाँ है तुम्हारे पेट्रोल पंप में, तो कहीं पेट्रोल दिख ही नहीं रहा है। उन्होंने बोला वो मालिक अंदर अंडरग्राउंड टैंक है उसमें। तो जब उस टैंक में तुम पेट्रोल वेरीफाई करते हो तो कैसे करते हो पता है? तो आप टैंक का साइज निकलवा लीजिए, क्या डेप्थ है, क्या विड्थ है, क्यूबॉइड है ये एक, और आप क्यूबॉइड से उसका वॉल्यूम निकाल सकते हो। एक डिप टेस्ट करो, देखो कहाँ तक की हाइट है, उससे आप निकाल लो इतना क्यूबिक फिट ऑफ पेट्रोल है, एक cubic feet is equal to this much litre, इसका मतलब टोटल इतना लीटर होगा। ऐसे कैलकुलेशन करके आप क्या कर सकते हो, स्टॉक वेरिफिकेशन। तो आपको मैथ्स की फाइनेंशियल मैनेजमेंट की ज़रूरत आपको क्यों पड़ेगी? Working capital management, fund flow management, ratio analysis, capital budgeting, इन सब का प्लस स्टॉक मार्केट का अगर आपको नॉलेज होगा तो आपको audit में सहायता मिलेगी। आप समझते हो कि भैया कंपनी की करंट असेट से ज़्यादा करंट लाइबिलिटी है तो क्या नुकसान हो सकता है, कंपनी की डेट बहुत ज़्यादा है, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो बहुत कम है, इससे कहाँ रिस्क आ सकते हैं, तो आप बेहतर audit.
मैथ्स का ज्ञान होना चाहिए। डेटा प्रोसेसिंग यानी आईटी। आज की तारीख में आप सोचो अगर आप आईटी नहीं समझते हो तो audit करने में बहुत दिक्कत होगी। क्यों? क्योंकि अब वो वैसे बही खाते नहीं बचे कि हर चीज़ के वाउचर है, सब ऑनलाइन है। इसलिए आपको EDP electronic data processing system कैसे होते हैं उनका नॉलेज होना चाहिए। प्रोडक्शन वगैरह का अगर आपको नॉलेज होगा, cost system, marketing, in fact not just production, all business functions, production etcetera होना चाहिए। तो इससे क्या होगा, आप और अच्छे से बिजनेस को समझ पाओगे। जैसे कि अगर आपको प्रोडक्शन का नॉलेज है ना, एक सिंपल एग्जाम्पल लेता हूँ। एक्सपीरियंस्ड ऑडिटर क्या करते हैं, ऐसे चीज़ें पता कर लेते हैं कहाँ गड़बड़ है कहाँ। मैं कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी का audit करने गया और मैंने क्या किया, उसमें कार उसने जितनी बनाई ये सब अच्छे से डिटेल में पूरी चेक करी, खर्चे, सेल्स, ये वो पूरी संतुष्ट हूँ मैं, बढ़िया हो गया चेक। फिर मैं खर्चों पे चेक करने आया, सेल्स हो गई चेक, तो सबसे पहले सबसे बड़ा खर्चा आया टायर परचेज का, वन ऑफ द बड़ा खर्चा। तो टायर परचेज के लिए मैंने पता किया भैया कहाँ से टायर है, तो उन्होंने बोला भैया हमारा अग्रीमेंट है ब्रिजस्टोन के साथ और ये अग्रीमेंट हर साल रिन्यू होता है और एक फिक्स प्राइस होती है। तो इस साल पूरे साल उनको टायर हमें फिक्स बारह सौ रुपये पर टायर में सप्लाई करने थे। बोला बहुत बढ़िया। इस साल कितनी कार मैन्युफैक्चर हुई है मैंने निकाला, इंटू फाइव किया, इतने टायर मेरे यूज़ होना चाहिए। उसमें ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक का एडजस्टमेंट किया, टोटल टायर्स परचेज आना चाहिए थे, इंटू बारह सौ किया, परचेज मैच होना चाहिए थी, नहीं हुई मतलब कुछ गड़बड़ है। तो मैं ये क्यों कर पाया, क्योंकि मुझे इनपुट आउटपुट रेशियो समझ में आता है, ये तो कॉमन सेंस है। पर अगर आप इनपुट आउटपुट रेशियो इस तरह से अच्छे से समझोगे तो आप सोचो क्रूड ऑयल से डीजल पेट्रोल बन रहा है, तो आप एक चीज़ वेरीफाई कर ली तो दूसरी बहुत आसानी से कर पाओ। तो इसे कहते हैं relationship of auditing with other discipline. अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, ये वो थ्योरी चीज़ है जो बच्चे नॉर्मली छोड़ ही देते हैं, अरे थ्योरी है क्या पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे, कैसे याद रहेगा। नहीं, एग्जाम्पल से सब रहेगा। आपको लगे तो जो मैं एग्जाम्पल बोल रहा हूँ साइड साइड में नोट कर लेना, एटलीस्ट जहाँ पे मैं इंपॉर्टेंट मार्क कराऊंगा ना उनमें तो आप एग्जाम्पल नोट ही कर लेना। तो इसलिए मैंने आपको क्या बोला, जैसे डेटा प्रोसेसिंग, तो आप क्या करोगे, अमेजॉन का अगर audit करोगे तो आपको ऑब्वियस सी बात है कि ऑनलाइन सेल्स का पूरा समझ होना चाहिए कैसे होती है। प्रोडक्शन का आप audit कर रहे हो तो लेट्स से फॉर एग्जांपल आप को अगर अच्छा नॉलेज हुआ प्रोडक्शन का तो ऑयल टू पेट्रोल, डीजल का आप वेरिफिकेशन कर सकते हो, इनपुट आउटपुट रेशियो का नॉलेज। मैथ्स मैंने आपको बताया पेट्रोल के स्टॉक को वेरीफाई करने के लिए। फाइनेंशियल मैनेजमेंट आपका करंट असेट करंट लाइबिलिटी की पोजीशन वगैरह। स्टैटिस्टिक्स आपको सैम्पलिंग में काम आएगा। बिहेवियरल साइंस आपको क्लाइंट से डेटा मांगने के तो लिखा हुआ है आगे।
होता है ना हमारे ऑफिस में कई ऐसे टैक्टफुल लोग होते हैं, ये बोलता है अच्छा तेरे को क्या मैनेजमेंट डेटा नहीं दे रहा, रुक उसको भेजते हैं, अरे बिट्टू सुन जरा देख के आ यार ये प्रॉब्लम कर रहा है। और बिट्टू ऐसा है वो किसी को भी पटा लेता है मैनेजमेंट में, गलत नहीं ऐसे। तो ये एग्जाम्पल्स नोट, ये एग्जाम्पल्स और ऐसे पढ़ने से क्या है, आपको थ्योरी भी आपको ऐसी नहीं लगेगी ये थ्योरी है, आप बोलोगे हाँ रिलेट हो रहा है। क्वेश्चन आएगा इसमें तो क्या आएगा, an auditor needs to have understanding of various disciplines, mention any such three disciplines and why is it required. तो आपको इनमें से कोई भी तीन डिसिप्लिन लिखना है और उसके ऊपर क्यों रिक्वायर्ड, क्योंकि तीन से चार मार्क के ही क्वेश्चन आते हैं। अब नए पेपर पैटर्न में कुछ चेंज कर दे तो अलग बात है, बट अदरवाइज अभी तक इंस्टीट्यूट सिर्फ चार मार्क से ज़्यादा बड़ा कोई क्वेश्चन नहीं पूछता, उसमें इतने सारे नहीं पूछे। तो ये आपका रिलेशनशिप विद अदर। अब यहाँ तक सब कुछ हो गया, एक मिनट का अपन आराम से अब होल्ड लेते हैं, आपके कोई भी डाउट्स है तो आप ये फिर अपन आगे बढ़ेंगे। यहाँ तक जो जो पढ़ा है उसमें कोई भी डाउट है तो पूछिए। हम्म, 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 बुक में जो रेड पेन से मार्क कर रहे हैं वो इंपॉर्टेंट है, अंडरलाइन करना नहीं। इंपॉर्टेंट जब होगा मैं स्टार मार्क करूँगा, इंपॉर्टेंट जो होगा उस पर स्टार दूंगा। जो तुम्हें इंपॉर्टेंट लगे तुम उस पर स्टार लगा। तुम्हें कब कोई चीज़ इंपॉर्टेंट लगेगी जब तुमको समझ में नहीं आई, एक बार में नहीं आ रही है, या तुमको लग रहा है डिफिकल्ट है, वापस देख। तो जहाँ पे एक स्टार लगाए इसका मतलब वो इंपॉर्टेंट है, दो स्टार लगाए मतलब बहुत इंपॉर्टेंट। दो कब लगेगा, जब मैंने भी इंपॉर्टेंट मार्क किया और तुमको भी डिफिकल्ट लगा। तुम चाहो तो अलग अलग कलर पेन यूज कर लो, पर वो इतना ध्यान नहीं रहता है आखिरी तक। मैं इंपॉर्टेंट मार्क कराऊंगा रेड कलर से, तुमको लगता है तुम्हारा तो तुम ग्रीन से कर लेना, ठीक है। तो रेड इज नॉट इंपॉर्टेंट, ये सिर्फ डिस्कशन के लिए मैंने रेफरेंस। अच्छा, ये पूरी मार्किंग वाली किताब भी आपके साथ में शेयर कर दूंगा, पास के ऐप पे आपको दिख जाएगी। इनिशियल की तो मैं पीडीएफ ओपन दे दूंगा, आप डाउनलोड कर लेना, और बाद वाली आपको ऐप पे दिखेगी, आप वहाँ से कभी भी नोट करना चाहो तो कर सकते हो, और आपके एग्जाम तक ये रहेगी। चलो अब आते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ audit. अभी अपन ने जो पढ़ा वो था मीनिंग और definition of audit, relationship with other disciplines. अब अपन पढ़ रहे हैं audit के उद्देश्य। एक्चुअल में ऑब्जेक्टिव बोलते audit का है, पर यह है ऑब्जेक्टिव ऑफ इंडिपेंडेंट ऑडिटर, और ये डिफाइन किया गया एस ए टू हंड्रेड में। What is S A two hundred? Standard on auditing two hundred. मैं जब एस एस के ऊपर आऊंगा इस चैप्टर में आखिरी में, तब आपको थोड़ा विस्तार में एस एस क्या होते हैं, कौन देता है, कितने फॉलो करना है, उस बारे में बात करूंगा। अभी पहले ये ऑब्जेक्टिव पढ़ते हैं। <clears throat> इसमें कुछ बहुत इंपॉर्टेंट टर्म्स आपके सामने आएगी जो बहुत अच्छे से समझना अपने।
Overall objectives of the independent auditor and conduct of audit in accordance with standards on auditing. ये इस एस ए 200 का नाम है। इतना बड़ा नाम, हाँ, एग्जाम में लिखना है, लिख देना, याद आए तो आ जाएगा, अभी करा देता हूँ। कुछ भी नहीं है, दो चीजें, एक overall objectives of independent auditor, auditor के objective, overall objectives of independent auditor, और दूसरा conduct of audit as per S S. भैया audit करो तो as per standards on auditing करना। आईसीएआई बोलता है तुम स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग के हिसाब से audit करते हो तो तुमने सब सही कर दिया, तुमको जितने भी सवाल आएंगे ना उन सबके जवाब तुमको स्टैंडर्ड में मिल जाएंगे, ये कैसे audit करना है, करना है नहीं करना है, सब। तो इसका सबसे पहला स्टैंडर्ड है S A 200, standard on auditing number 200, शुरू ही 200 से होता है हम। और उसके पहले स्टैंडर्ड में बताया गया है कि audit का उद्देश्य क्या है। तो ये बोलते हैं ऑडिटर का उद्देश्य क्या है। कौन सा ऑडिटर? इंडिपेंडेंट ऑडिटर। क्या उद्देश्य? ऑडिटर, इंडिपेंडेंट ऑडिटर का उद्देश्य है कि in conduct of audit of financial statement or in conducting audit of financial statement, the objective of auditor are, सबसे पहला उद्देश्य उसका टू ऑब्टेन रीजनेबल एश्योरेंस। अब ये रीजनेबल एश्योरेंस बड़ा ही इंपॉर्टेंट टर्म है, यहाँ पे डिफाइन भी किया है, चिंता की कोई बात, अपन समझ पाए। मुझे एक बात बताओ दोस्त, एक जज कब जजमेंट देगा? जब वो खुद आश्वस्त है कि उसके सामने जो दलीलें, जो दस्तावेज, जो एविडेंस पेश किए हैं, उसके बेसिस पे अब वो इस पोजीशन पे आ चुका है कि अब वो कंक्लूड कर सकता है, हाँ ये दोषी है, नहीं इसे दोषी करार ना। तो अल्टीमेटली जज को आश्वस्त होना है अपना ओपिनियन देने से पहले, इसी तरह से ऑडिटर को आश्वस्त होना है औरों को आश्वस्त करने से पहले। वाह वाह वाह, क्या बात है। Only if you are happy, you can make others feel happy. Only if you are assured, you can give assurance to others. तो ऑडिटर पहले रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करेगा, यानी वो खुद आश्वस्त होगा। किस बारे में? ऑडिटर को क्या आश्वस्त होना है कि भैया फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ गड़बड़। सर उदास क्यों ऐसे? क्योंकि गड़बड़ हुई और अगर मैंने लोगों को बोल दिया सब सही है और निकला गड़बड़, तो समझ रहे हो भैया फिर मेरा क्या होगा, क्या होगा? अरे बैन कर देंगे तुम, बैन कर देंगे मतलब अरे, बहुत होता है। क्या बहुत होता है सर?
बताऊं? अच्छा, तुम्हारी इच्छा हो तो एक बॉडी है, इसके बारे में बात करेंगे, नफरा, नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी। इसके ऑर्डर्स बताता हूँ। <clears throat> अलग अलग ऑर्डर्स है इसके। जैसे कैफे कॉफी डे सुना होगा आपने, जान पहचान वाली कंपनियों के नाम, उसके ऑडिटर के ऊपर पेनल्टी लगा दी। क्या बात कर रहे हो, क्यों? इन्होंने कहा कि ऑडिटर ने बिना आश्वासन प्राप्त किया आश्वस्त कर दिया लोगों को। हैं क्या है समझिए। तो इन्होंने बोला कि एक कंपनी है मैन इंडस्ट्रीज MIIL, उसके अंतर्गत ये सी ए फर्म है। पॉइंट नंबर सिक्स पर रोहिरा मेहता एंड एसोसिएट्स और सी ए नीलेश छेड़ा ने audit किया। और हमने जब चेक किया तो हमने पाया कि सी ए ने अपना काम ढंग से नहीं किया। कैसे नहीं किया है? ऐसे ही आप थोड़े से पॉइंट पढ़ो तो आपको समझ में आएगा कि सीए की भी जिम्मेदारी है, अगर वो आश्वासन देता है तो पहले उसको खुद को आश्वस्त होना है, नहीं हुआ तो क्या हो सकता है उसके। पढ़ते हैं। पहला पॉइंट, ईपी एंगेजमेंट पार्टनर जो audit करता है उसको, ये सारी चीज़ें आप कहीं से भी उठा के पढ़ोगे आपको पूरी समझ में आएगी, पर हौले हौले सब टर्म्स धीरे धीरे। Qualified his opinion on consolidated financial statement, stating that financial statement reflected true and fair view except for effect of non-consolidation of a subsidiary Merino. ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है पहला वाला। इन्होंने बोला है पहले वाले में कि ऑडिटर ने क्या बोला कि एक सब्सिडरी के साथ कंसोलिडेट नहीं किया, ये छोड़ के बाकी सब सही था, जबकि ऑडिटर को बोलना चाहिए था कुछ भी सही नहीं है। दूसरा, financial statement did not contain required disclosure mandated by Ind AS 24 यानी AS 18 रिलेटेड पार्टी। तो रिलेटेड पार्टी के कई ट्रांजैक्शन डिस्क्लोज नहीं हुए, ऑडिटर ने उसको डिटेक्ट नहीं किया, रिपोर्ट नहीं।
देन <clears throat> ई पॉइंट पढ़ो, आपको जो समझ में आएंगे अभी वो पढ़ो। Engagement partner failed to demonstrate sufficiency and appropriateness of audit work. ये फ्रेज बहुत बार आएगा, सफिशिएंट अप्रोप्रिएट, देखेंगे। एंगेजमेंट पार्टनर यानी वो जो audit कर रहा था सीए, वो ये बता नहीं पाया, डेमोन्स्ट्रेट नहीं कर पाया। तो जब उसके अगेंस्ट इंक्वायरी बैठी और नेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग अथॉरिटी ने उससे सवाल पूछे, क्या अथॉरिटी है सब, कि भैया तूने इस कंपनी में ये चीज़ क्यों नहीं बताई लोगों को कि इस कंपनी में ये गड़बड़ है? तो उसने बताया मैंने ये ये चेक किया, मुझे गड़बड़ नहीं मिली ऐसा। तो उसने बोला है कि he failed to demonstrate sufficient and appropriateness of audit work in virtually every critical building block of audit of financial statement. Audit strategy, audit planning, analytical procedures, materiality, risk identification, understanding of entity. यानी उसने पूरे audit में ये जो चीज़ें करना होती है ये कुछ ढंग से नहीं किया। इस कारण से हम नीलेश छेड़ा के ऊपर पाँच लाख रुपए की पेनल्टी लगा रहे हैं और पाँच साल तक उसके ऊपर प्रतिबंध लगा रहे हैं कि वो किसी कंपनी का audit. और फिर आगे मैं पूरी डिटेल, मतलब समझो आप, ऑडिटर ऐसा नहीं है कि मैंने अपॉइंट किया या आपने मुझे ऑडिटर अपॉइंट किया और मैंने बोला अच्छा चलो ये रिपोर्ट साइन करके दे दी। भैया वो मुझे चेक करना है हर चीज़ के ऊपर, नहीं तो मेरे ऊपर तलवार लटक जाएगी। तो मुझे क्या चाहिए, सबसे पहले रीजनेबल एश्योरेंस, क्या कि financial statement as a whole overall basis पे are free from material misstatement. देखो एक चीज़ समझो, जोमेटो जैसी कंपनी में भी अगर आपने कोई गलती मिली आपको पाँच हज़ार रुपये की, तो आप उसे कोई नहीं ध्यान देने वाले। क्यों? क्योंकि आप समझो ग्यारह करोड़ की कंपनी का प्रॉफिट है, चार हज़ार करोड़ का टर्नओवर है, ऐसी कंपनी में पाँच लाख रुपए मटीरियल नहीं होते अगर, तो इग्नोर करो। अब मटीरियलिटी क्या होती है ये भी पढ़ेंगे, सब समझाएंगे आपको। तो सिर्फ मटीरियल चीज़ों पे कोई गड़बड़ नहीं होना चाहिए। मिसस्टेटमेंट यानी गड़बड़। What is misstatement? Incorrect adequate statement in financial statement, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट में कुछ गड़बड़ है। ये गड़बड़ फ्रॉड एरर किसी भी कारण से हो सकती है। तो हमें क्या चाहिए, we want to obtain reasonable assurance, ताकि हम ओपिनियन दे सके फाइनेंशियल स्टेटमेंट। और क्या ओपिनियन देना है हमें कि भैया financial statement as per companies act, accounting standard, generally accepted accounting principles बने। इन सभी चीज़ों का एक कलेक्टिव शब्द होता है applicable financial reporting framework. Financial statement are prepared in all material respect in accordance with an applicable financial reporting framework. अब ये फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क शब्द कई जगह आएगा, तो चलो अब इसके ऊपर ये टर्म नोट कर लेते हैं क्या है। Applicable Financial reporting framework. Meaning क्या है इसका? <clears throat> Financial statements preparation could be based on or affected by accounting standard और इंड एएस जो भी आप पे लगते हैं, जो भी आपके लिए रेलेवेंट लॉज या उनकी रेगुलेशंस हैं। कई बार it could also be based on general principles. जब किसी चीज़ पे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नहीं है या लॉ में कुछ नहीं बोला है तो आप general accepted principles of accounting use करोगे, कोई मटेरियलिटी, कंजर्वेटिज्म, वो सब तरह की चीज़। इन सब के ऊपर फाइनेंशियल स्टेटमेंट की प्रिपरेशन बेस्ड होती है। <clears throat> These may be different for different entity. कैसे? जैसे for a bank accounting would be affected by किन चीज़ों से आपकी अकाउंटिंग यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स अफेक्ट हो सकती है, क्या चीज़ें हैं जो आपके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को अफेक्ट कर सकती है। तो हो सकता है आरबीआई की कुछ चीज़ें हों, आरबीआई की कुछ रेगुलेशंस हो सकती हैं जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट रिलेटेड हो, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स हो सकते हैं। वहीं पे लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर आप एनबीएफसी की बात करोगे तो उस पर आरबीआई की रेगुलेशन लगती है, लेकिन उसके ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की जगह इंड एएस भी लग सकता है। बैंक्स पे एएस लगते हैं, इंड एएस नहीं लगते। से कोई एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो उसके ऊपर कंपनीज एक्ट की रेगुलेशंस लगेंगी, एनबीएफसी पे भी कंपनीज एक्ट के प्रोविजंस लगते हैं और उसके ऊपर एएस और इंड एएस लग सकते हैं।
आप एक पार्टनरशिप फर्म की बात करोगे तो उसकी अकाउंटिंग मोस्टली एएस से होगी। तो ये जो है ना, इसे collectively applicable financial reporting framework का, यानी हर वो चीज़ जिससे आपकी अकाउंटिंग अफेक्ट हो रही है वो सब कलेक्टिवली क्या कहलाएगी, एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। तो जैसे आप स्कूल में जाते हो तो स्कूल में आपकी नियम कायदे कानून किन चीज़ों से अफेक्ट होते हैं, बहुत सारी चीज़ें अफेक्ट करती है। कुछ हमारे स्कूल के रूल्स है जो एडमिशन के समय दिए थे, कुछ सीबीएसई के नॉर्म्स है जो हमारे ऊपर लागू होते हैं, कुछ हमारे क्लास के नॉर्म्स है। तो ये सब स्कूल क्या करती है, एक इकट्ठा करके हैंडबुक में लिख के दे देती है। तो वो हैंडबुक आपकी क्या हो गई, एक एप्लीकेबल कोड ऑफ कंडक्ट हो गया। ऐसे ही अकाउंटिंग का जो एप्लीकेबल फ्रेमवर्क है, फ्रेमवर्क यानी ढांचा जिससे अनुसार होना अकाउंटिंग होना चाहिए, उसे बोलते हैं एप्लीकेबल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क। तो अब आप ये लिखने की बजाय कि financial statement should be made as per AS या इंड एएस या कंपनीज एक्ट या आरबीआई, आप सिंपल लिख दो they should be made as per applicable financial reporting framework, तो उसका मतलब सब आ गया। तो ऑडिटर का क्या काम है, रीजनेबल एश्योरेंस ऑब्टेन करना कि financial statement free from material misstatement है, यानी गलत नहीं है, और साथ ही साथ में जो फ्रेमवर्क के अनुसार बनाना चाहिए उसके अनुसार बनाए गए। हंड्रेड परसेंट नहीं, मटीरियल रिस्पेक्ट में, हर मटीरियल। तो दो चीजें हैं यहाँ पे समरी में, क्या, they are free from material misstatement plus they are prepared as per applicable financial reporting framework. बस ये दो कीवर्ड्स हैं जो आपको ध्यान रखने बेटा, और कुछ नहीं। इस चीज पे हमें रीजनेबल एश्योरेंस चाहिए। अभी रीजनेबल एश्योरेंस तो बहुत लंबा डिस्कशन बाद में करेंगे, उसको कल देखेंगे। <clears throat> फिर उसके बेसिस पे मैं एक रिपोर्ट बनाऊंगा। तो मेरा उद्देश्य है कि एक बार मैं ऑब्टेन करूंगा रीजनेबल एश्योरेंस, देखूंगा financial statement as per framework है, और फिर रिपोर्ट दे दूंगा। किस पे, फाइनेंशियल स्टेटमेंट पर। मेरी जो रिपोर्ट होगी क्या मैं अपने हिसाब से बना सकता हूँ या आईसीएआई बताएगा? आईसीएआई बताएगा। तो मुझे रिपोर्ट बनाना पड़ेगी as per standards on auditing. और वो रिपोर्ट क्या एक जैसी हर ऑडिटर की होगी या ऑडिटर टू ऑडिटर चेंज होगी? ऑब्वियस सी बात है वो फाइंडिंग्स के ऊपर डिपेंडेंट हो। इसका मतलब है basically to report on financial statement as per my SAs and findings of audit.
लॉजिकली पढ़ोगे, कीवर्ड से पढ़ोगे, सब याद रहेगा। जो बच्चा बोलता है सर मुझे अगर कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ गया reasonable sorry overall objectives of audit, तो क्या ये एज इट इज़ लिखना है? मैं तुमको बोलूँ अगर मैं सामने रख दूँ तो भी तुम एज इट इज़ नहीं लिख पाओगे, वहाँ पे भी कोई कॉमा मिस्टेक हो जाएगी, द एन की मिस्टेक हो जाएगी। एज इट इज़ का मतलब सारे कीवर्ड्स आना चाहिए, इंपॉर्टेंट चीज़ आना चाहिए। तो आप क्या लिखोगे? ओवरऑल ऑब्जेक्टिव इंडिपेंडेंट ऑडिटर का क्या है? To obtain reasonable assurance their financial statement are free from material misstatement and are prepared in all material respect as per applicable financial reporting framework, and to report and communicate in accordance with standards of auditing and findings of auditor on the financial statement. क्या बात कर रहे हो सर, आपको तो ये याद ही होगा, आपको तो ही सब्जेक्ट पढ़ाने, एडवांस और audit, हमें इतने सारे पढ़ने। अरे बेटा अपन जिस तरह से पढ़ रहे हैं ना, तुम इसको याद भी रख सकते हो, फाइनल में भी याद रखोगे और बाद में कभी पढ़ाने की इच्छा हो तो तब भी याद रहे। कृपा करके audit एडवांस मत पढ़ाना है प्लीज, नो कॉम्पिटिशन। तो बहुत हौले हौले आराम से चल रहे हैं अपन, कोई दिक्कत नहीं है, पर अपनी ग्रिप बनना चाहिए धीरे धीरे। टेक ऑफ बड़ा स्मूथ होना चाहिए बेटा, मस्त टेक ऑफ हो जाए एक बार अपने अच्छे से चीज़ें अपनी ग्रिप में आने लग जाए, समझ में आने लग जाए, रिलेट करने लग जाए। गारंटी है दोस्तों, और बहुत ज़्यादा समय नहीं, दस पंद्रह दिन मैक्सिमम, दस एक सेशंस के बाद तो तुम खुद उठाना रिपोर्ट, एनुअल रिपोर्ट्स उठाना, audit रिपोर्ट उठाना, पढ़ना, और उसमें एक एक टर्म तुमको यूज समझ में आएगी। बुलाना अपने दोस्तों को और बताना, बोले बता इसका कंपीट कर। सर अपने को नहीं, आप तो बस एग्जाम में बढ़िया मार्क्स दिलवा दो, सब आएगा बेटा, पहले समझ में आएगा, पहले दिल में आएगा, फिर दिमाग में आएगा, तभी तो आपके हाथ में। जब इधर और इधर ही नहीं है तो यहाँ कहाँ। चलिए आज के लिए इतना ही। रीजनेबल एश्योरेंस अपना डिस्कशन कल का। ये पीडीएफ मैं आपके साथ Telegram पे शेयर कर देता हूँ, ये पीडीएफ मैं आपके साथ गूगल ड्राइव पे शेयर कर देता हूँ, वहाँ से डाउनलोड करके रेफर कर सकते हैं। आज का लेक्चर आपको यूट्यूब पर भी अवेलेबल करा दूंगा। फर्स्ट लेक्चर इंट्रोडक्शन, और ये वाला अगर इंट्रोडक्शन मिसिंग है तो वो देख लेना, उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, ये वाला देख लीजिएगा। इससे क्या हो जाएगा, basically you will basically have the first few lectures. कल से ऑब्वियसली लेक्चर्स आपके encrypted form. Thank you and let's see you tomorrow. Bye.